हेलो एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से psc wallah में। तो बच्चों bpsc का एग्जाम बहुत ही करीब है। पीवाईक्यू एनालिसिस देगा आपको कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास। तो पीवाईक्यू के क्वेश्चन जो हैं पिछले दस साल के, मॉडर्न history, आधुनिक भारत से कहाँ कहाँ पे कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक बार जल्दी से कर लेते हैं उसका रिवीजन। ठीक है, जैसा कि हम लोगों ने एंशिएंट और मेडिवल का किया वैसा हम इसका भी कर लेते हैं। पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन है, कोशिश करेंगे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लें जो आपके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो शुरुआत में देखेंगे बच्चों, सबसे पहले पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, किस मुगल शासक के समय सर थॉमस रो भारत आया था? अगर थॉमस रो भारत आए थे अगर देखेंगे तो पहला ऑप्शन है बाबर, दूसरा है अकबर, तीसरा है जहांगीर और जो चौथा ऑप्शन है शाहजहां। फिर उपयुक्त में से कोई नहीं है, उपयुक्त में से एक से अधिक। हम सभी को मालूम है जहांगीर के समय में अगर आप देखेंगे तो भारत में थॉमस रो भारत आए थे। इवन कैप्टन हॉकिंस भी जो थे ना वो जहांगीर के समय में आए थे। जब हॉकिंस आए तो सूरत में मुलाकात होती है और थॉमस रो के टाइम में अजमेर में जहांगीर से इनकी मुलाकात होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक नेता कुंवर सिंह का स्थान, कुंवर सिंह किस स्थान से संबंधित हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों जगदीशपुर। जी हाँ, जगदीशपुर बिहार में आरा में है और वहीं से कुंवर सिंह संबंधित थे। आप सभी को मालूम है इस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी छोड़िए, अठारह सौ सत्तावन जो प्रथम स्वाधीनता संग्राम था उसमें अपनी जमींदारी के लिए अंग्रेज, अंग्रेजों के विरुद्ध लड़े कुंवर सिंह। इतना नाम, नाम पे यूनिवर्सिटी, लेकिन आपने देखा होगा कि पिछले साल वहां पे क्या हुआ। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो आजकल के लोगों को तो भाई बहुत सजा देनी चाहिए। ऐसे उन्होंने क्या-क्या किया देश के लिए, अंग्रेजों से लड़े, उनके नाम पे विश्वविद्यालय आया है, बहुत गर्व की बात थी। वहां पर पेपर लीक होने का मामला कहीं ना कहीं सोचने में मजबूर करता है। अगला देखेंगे बच्चों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया? एक बी डी सावरकर, दूसरा है बाल गंगाधर तिलक, तीसरा आर सी मजूमदार, चौथा दादा भाई नौरोजी और पांचवा है उपयुक्त में से कोई नहीं है, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो मैं आपको बता दूं इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी डी सावरकर। जी हाँ, बी डी सावरकर जो थे इन्होंने ही बोला था प्रथम स्वाधीनता संग्राम। बोलने का कारण क्या था? कारण यह था कि फिर से एक बार अठारह सौ सत्तावन की तरह भारत के लोगों को इकट्ठा करके अंग्रेजों के विरुद्ध, विरुद्ध क्रांति की पृष्ठभूमि तैयार करना, लोगों को मोटिवेट करना, ठीक है, उसकी शुरुआत करना। तो इसलिए यहाँ पे बी डी सावरकर जी जो हैं उनका नाम हमारे इतिहास में इस जगह पे काफी ज्यादा क्या हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों वो बी डी सावरकर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ पचपन में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? पहला ऑप्शन है, ठीक है, सिडो और कान्हू, दूसरा है बुधु भगत, तेजा भगत, तीसरा है कि मुलु मानिक और जोधा मानिक, चौथा है मदारी पासी और सहदो, और पांचवा है कि उपयुक्त में से कोई नहीं है, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो मैं आपको बता दूं इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सीधू और कानू हो जाएगा। जी हाँ, सीधू और कानू जो थे उन्होंने संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था 1855 में। बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख है? ठीक है, तो अगर आप देखेंगे बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ में वो विद्रोह के उल्लेख में सन्यासी विद्रोह है जिसका उल्लेख उन्होंने अपने आनंद मठ में किया है। ठीक है, उसके बारे में विस्तार से चर्चा भी की है। रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ पे लागू की गई थी? आप सभी को मालूम है कि भूमि राजस्व की तीन व्यवस्थाएं थी जो बहुत ज्यादा फेमस थी पूरे भारत में। एक थी आपकी परमानेंट सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था, दूसरी व्यवस्था थी आपकी रैयतवाड़ी और तीसरी थी महालवाड़ी। क्वेश्चन पूछा रैयतवाड़ी व्यवस्था, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है वो बंबई में सबसे पहले कर्नल रीड के द्वारा सत्रह सौ बानबे में कर दी गई थी, ताकि बीच में फेल हो गई थी, फिर दोबारा इसको स्थापित किया गया था हमारे यहाँ पे आ, क्या कहते हैं, सॉरी ये आपका जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है, ठीक है, उसकी शुरुआत की गई थी मद्रास में। अगर आप देखेंगे तो मद्रास में आप देखेंगे कि इसकी शुरुआत आपको देखने को मिलती है, सॉरी फॉर that, ठीक है, मद्रास में इसकी शुरुआत देखने को मिलती है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे जो बहुत ही मुख्य है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है, ठीक है, आ, की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, कस्तूरबा गांधी, अरुणा असफ अली, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा विचलित करेगा, तो इसके बारे में आपको बता दूं कि इसमें सरोजिनी नायडू प्रथम भारतीय महिला थी 1925, गांधी जी 1924 में बेलगाम में, 25 में सरोजिनी नायडू और 1917 में एनी बेसेंट थी। इसलिए याद रखेंगे एनी बेसेंट प्रथम कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। अगर भारतीय प्रथम महिला अध्यक्ष आएगा तो सरोजिनी नायडू का नाम आएगा, लेकिन पूछा है केवल प्रथम महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट होगी, 1917 में थी। उसके बाद देखेंगे बच्चों 1876 में देखिए इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? जो इंडियन एसोसिएशन है उसकी स्थापना 1876 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा की गई थी, जो आगे चलकर कांग्रेस में मिल जाती है। ठीक है, इंडिया एसोसिएशन, इनके सबके बारे में मैंने आपको अपने लेक्चर में पढ़ाया हुआ है। तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने 1876 में बंगाल में इसकी स्थापना की थी। अगला है 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो पहला ऑप्शन है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दूसरा है बिपिन चंद्र पाल, तीसरा है महादेव गोविंद रानाडे और चौथा है गोपाल कृष्ण गोखले और पांचवा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं बच्चों, इसमें से या उपयुक्त में से एक से अधिक सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। ठीक है, जी हाँ, इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। आगे देखेंगे बच्चों 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की थी? अनुशीलन समिति जो कि एक गुप्त समिति के रूप में भी आपने देखा होगा कि काफी ज्यादा नाम कमाया था, तो किसने उसकी स्थापना की थी? अगर उसमें मैं नाम लेने की बात करूं तो सचिंद्र नाथ सॉरी आपके रामानंद सिंह हैं। अच्छा, अनुशीलन समिति की बात हो रही है तो बच्चों यहाँ पे आपको याद रखना पड़ेगा सचिंद्र नाथ सान्याल, ठीक है। हाँ, एक ब्रांच के बारे में बात हुई है तो एक ब्रांच के बारे में सचिन नाथ सान्याल का नाम आता है। चटगांव के शस्त्रागार, ठीक है, चटगांव शस्त्रागार धावे से कौन संबंधित है? तो आपको मालूम होगा बंगाल में चटगांव है और बहुत ही फेमस स्पॉट था जहां पर क्रांतिकारी घटना हुई, जहां पर बारूद का प्रयोग हुआ था। और याद रखेंगे बच्चों उस घटना में सूर्य सेन जो थे उनके नेतृत्व में ये घटना हुई थी। आगे देखेंगे गदर पार्टी की स्थापना कहां पर हुई थी? तो याद रखेंगे बच्चों पहला ऑप्शन है जर्मनी, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका, तीसरा फ्रांस, चौथा इंग्लैंड, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। तो गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई थी, तो इसका आंसर दूसरा हो जाएगा। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? अनहैप्पी इंडिया की बात हो रही है, मतलब जहां पे भारत जो है बहुत ज्यादा खुश देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अनहैप्पी इंडिया के बारे में अगर लिखने का श्रेय, ठीक है, मुख्य रूप से अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को मैं गेस करने के लिए पहले बोलूंगा कि आप एक बार गेस करें, ठीक है, नाम कौन है। मैं एलिमिनेट कर देता हूं, दूसरा चौथा नहीं है ना पांचवा है, दो है, दो में से आप बताएंगे क्योंकि लेक्चर रिकॉर्डेड है तो आपसे कम्युनिकेशन नहीं हो पाता। मैं चाहता हूं कि एक कम्युनिकेशन स्टैब्लिश हो और हमारे आपके बीच में आपको भी आंसर देने के लिए थोड़ा सा समय जो है वो दिया जाए। तो आप में से बताएं सबसे पहले कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, जी हाँ, दो ऑप्शन में आपको एलिमिनेट, तीन ऑप्शन कर दिया, एनी बेसेंट, ए ओ ह्यूम और पांचवा उपयुक्त में से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर जो है वह क्या होगा, ठीक है। जी हाँ, जल्दी बताइए जी। याद रखेंगे भारत अनहैप्पी है तो ये जो कार्य है ये लाला लाजपत राय जी के द्वारा लिखा गया था, ठीक है, जिन्हें हम शेरे पंजाब के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो लाला जी थे। आगे देखेंगे गांधी जी को चंपारण आने का आमंत्रण किसने दिया था? बहुत इजी, बहुत इजी क्वेश्चन है। चंपारण जब सत्याग्रह हुआ था, जहां पर तीन कठिया सिस्टम नील की खेती का विरोध चल रहा था, जो जबरदस्ती कराया जा रहा था, तो वहां पर गांधी जी पहुंचे थे। राजकुमार शुक्ल जी के द्वारा कहने पर, बुलाने पर गांधी जी वहां पर पहुंचे थे। इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखेंगे उन्नीस सौ सत्रह के, सत्रह के चंपारण सत्याग्रह में कौन संबंधित नहीं है? तो जेबी कृपलानी, राजकुमार शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, राम मनोहर लोहिया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मैं बता दूंगा उन्नीस सौ सत्रह के चंपारण सत्याग्रह में आपको राम मनोहर लोहिया नहीं मिलेंगे, जेबी कृपलानी मिलेंगे, राजकुमार शुक्ल मिलेंगे, राजेंद्र प्रसाद मिलेंगे, लेकिन राम मनोहर लोहिया आपको वहां पे देखने को नहीं मिलेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है, उन्नीस सौ बाईस में आयोजित किया गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? चितरंजन दास, हकीम अजमल खान, महात्मा गांधी, मौलाना अबुल कलाम आजाद, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो बच्चों याद रखेंगे 1922 में चितरंजन दास जो थे, ठीक है, जब गांधी ने अपना आंदोलन, असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, बारदोली रेजोल्यूशन पास करके 1922 में 12 फरवरी को आंदोलन खत्म हो गया। उस आंदोलन के खत्म होने के बाद में कई बड़े बड़े नेताओं को अरेस्ट कर लिया गया, गिरफ्तार किया गया। जेल से छूटने के बाद सी आर दास ने अध्यक्षता की थी। उस समय इन्होंने ही आ, कहते हैं कि एक मांग रखी थी कि अब हमें गांधीवादी रूप में ना जाकर अब हमें सरकार में चुनकर जाना चाहिए और सरकार के भीतर जाकर अपनी मांग मनवाना चाहिए। तो कांग्रेस में कई लोग इससे आ, मतलब ये आ, कहते प्रस्ताव पारित नहीं हो पाया और उसी समय रिजाइन करके कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना करते हैं। तो वो चितरंजन दास हैं। आगे देखेंगे उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? पहला ऑप्शन है वल्लभ भाई पटेल, ठीक है बच्चों। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है आपको, ठीक है, मोतीलाल नेहरू, तीसरा जवाहरलाल नेहरू, चौथा राजे राजेंद्र प्रसाद और पांचवा उपयुक्त में से कोई नहीं है, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो याद रखेंगे जवाहरलाल नेहरू। रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा फहराया गया। झंडा फहराने के बाद में 26 जनवरी का वो समय जो है उसे आज़ादी के रूप में मनाए जाने की बात हुई। फिर बाद में उसी दिन संविधान पारित किया गया आज़ादी के बाद में 1950 में। देखिए गणतंत्र दिवस अभी गया है, आप सभी को मालूम होगा। उससे पहले आज़ादी के पहले ही आज़ादी दिवस के रूप में मनाया जाता था। तीन गोल में सम्मेलनों में किसने भागी मतलब भागीदारी की थी तीनों में? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मदन मोहन मालवीय, बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखेंगे बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी आर अंबेडकर। जी हाँ, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जो थे उन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था। बहिष्कृत भारत जनरल किसने शुरू किया था? तो बहिष्कृत भारत जो जनरल है उसका भी श्रेय बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को जाता है, इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था और बहिष्कृत हितकारिणी सभा की भी स्थापना इन्होंने की थी। क्लियर है? आगे देखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनमें से कौन हजारीबाग जेल से फरार हुए थे? एक one and only the famous name is Jayaprakash Narayan. जी हाँ, जयप्रकाश नारायण जो थे उस समय हजारीबाग से इस जेल से कहीं ना कहीं बाहर हुए, मतलब फरार हुए थे उस समय। कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी? सबसे पहले घटना पूछा है, चारों ऑप्शन पढ़ने पड़ेंगे। पहला, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव। दूसरा, क्रिप्स मिशन का आगमन, गवर्नर जनरल के पद पर लॉर्ड वेवल का आगमन, कैबिनेट मिशन का आगमन, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो भाई पहला पूछा है तो ये डी ऑफ ये पांचवा तो नहीं होगा। अब पहला जो है वो चार में कोई एक होगा। तो सबसे पहले बच्चों क्रिप्स मिशन आया था, तो इसका आंसर तो यहाँ पे क्रिप्स मिशन हो जाएगा। उसके बाद भारत भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव आया था, फिर लॉर्ड वेबल आए थे, फिर कैबिनेट मिशन आया था।
फॉरवर्ड ब्लॉक किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो याद रखेंगे बच्चों, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। बोला जाता है कि जब त्रिपुरी संकट का समय आया था, जब सुभाष चंद्र बोस दोबारा चुन लिए गए थे, लेकिन उनकी बातें जो थी वह बाद में मानी नहीं गई। उन्होंने बहुत सारी बातें बोली, कहीं ना कहीं उसका विरोध हुआ, फिर बाद में उनका मन खुद ही बहुत ज़्यादा, कहते हैं कि उस समय जो सक्रिय राजनीति थी उससे काफ़ी भटक गया। उन्होंने कुछ एक्टिव, क्योंकि जो आदमी हमेशा कुछ करना चाहता है, देखिए वो खाली नहीं बैठ सकता, वो किसी के दबाव में कार्य नहीं कर सकता। इन्होंने कांग्रेस से रिजाइन किया और आगे चल के फॉरवर्ड ब्लॉक जो है उसकी स्थापना की। सुभाष चंद्र बोस के नाम के पहले सम्मान से नेताजी शब्द किस देश में जोड़ा गया? याद रखेंगे जर्मनी जो देश है, यहां पर नेताजी शब्द जो है उसका प्रयोग जर्मनी के नेताओं ने सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस जी के लिए किया था। अंतरिम सरकार के वित्त मंत्री कौन थे? लियाकत अली खान, सरदार पटेल, एम ए जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू। तो मैं आपको बता दूं इसके जो मंत्री थे वो थे आपके लियाकत अली खान। जी हाँ, लियाकत अली खान जो थे वो अंतरिम सरकार के मंत्री थे। राज्य विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो बच्चों याद रखेंगे महात्मा गांधी, जीएल नेहरू, जीबी पंत, सरदार पटेल। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि सरदार पटेल जो थे वो राज्य विभाग की स्थापना जो है इनकी इनकी अध्यक्षता में की गई थी। बंगाल की खाड़ी में समुद्री जो डकैती के हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? डच, फ्रांसीसी, पुर्तगाली, अंग्रेज या उपयुक्त में से कोई नहीं। हम सभी को मालूम है सबसे ज्यादा कुख्यात, कुख्यात, विख्यात नहीं, कुख्यात समुद्री लुटेरों के नाम से पुर्तगाली थे, जिन्होंने हुगली और फिर वहां से भगाने का भी कार्य किया गया था। डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? ठीक है, तो बच्चों पटना में ये पहुंचे थे 1600, ठीक है, आई होप अगर जहां तक, हाँ चलो मैं दो ऑप्शन एलिमिनेट करता हूं, आपको बताना है क्योंकि 1601 में तो नहीं आए थे। ठीक है, 1632, 1674, 1651, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आंसर हो सकता है। ठीक है, जी हाँ बताएं, क्योंकि एक आंसर चलो मैं एलिमिनेट कर देता हूं, पहला एलिमिनेट कर दिया, तीसरा एलिमिनेट कर दिया, बता दो कौन सा होगा। 1632, 1651, याद रखेंगे 1632 वो समय था, डच ईस्ट इंडिया कंपनी 1602 में आई, 30 साल बाद 1632 में अपने आप को पटना में स्थापित करती है। आगे देखेंगे, ठीक है, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? फ्रांसीसी, स्पेन, मैसूर, कर्नाटक। ठीक है, फ्रांसीसी, स्पेन, मैसूर, कर्नाटक। तो वांडीवास की युद्ध तृतीय कर्नाटक युद्ध में हुआ था, जिसमें इनको फ्रांसीसियों को वॉश कर दिया था इन लोगों ने, तो वह हो जाएगा फ्रांसीसी। ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? Lord Clive, Captain Sleeman, Lord Minto, Alexander Burnes. तो the correct answer is Captain Sleeman. William Bentinck के समय कैप्टन स्लीमैन के अंतर्गत ठगों का उन्मूलन किया गया था, उसके बाद ठगी जो है वो भारत से धीरे धीरे समाप्त हो गई थी।
आगे देखेंगे बच्चों, बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? सबको मालूम है, रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, तीसरा होगा इसका आंसर। रॉबर्ट क्लाइव ने द्विशासन प्रणाली लागू की थी बंगाल में, निजामत और जो आपकी दीवानी है उसको अलग करते हुए। द्वैध शासन यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे, यहाँ पे जो द्वैध शासन है वो उन्नीस सौ उन्नीस वाला एक्ट वाला है। जी हाँ, जब डायरकी आई थी, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन है आपका लॉर्ड क्लाइव, हेक्टर मुनरो, ठीक है, लॉर्ड मैकाले, सर लियोनल कार्टिस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर लियोनल कर्टिस। ठीक है, सर सर जो लियोनल कर्टिस थे इनके द्वारा यही जनक माने जाते हैं डायरकी के, जो उन्नीस सौ उन्नीस में लागू किया गया था, जिसके बारे में आगे चल के साइमन की साइमन की रिपोर्ट में बोला गया कि यह असफल हो गया। आगे देखें बच्चों, इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? नाना साहेब भाई लड़े थे, बेगम हजरत महल बिल्कुल लड़ी थी, मौलवी अहमदुल्ला जी हाँ, बेगम जीनत महल, ठीक है, तो वो आप देखेंगे तो उपयुक्त में से उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। ठीक है, दैट्स वाई इसका आंसर पांचवा हो जाएगा। ठीक है, जी हाँ, क्योंकि सभी लोग यहाँ पर कहीं ना कहीं लड़ते हुए दिख रहे हैं। निम्न में से कौन साइंटिस्ट सॉरी <laughs> कौन आ, कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी, ये सब एक में मिला हुआ है, अब ऐसा पीडीएफ है मुझे मालूम नहीं चला, मैं लेक्चर रिकॉर्ड करने आ गया, मैं चलो कर ही देता हूँ। कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों के विद्रोह बनाने का कारण नहीं था? ठीक है, सिप, सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था, मतलब कौन सा ऐसा कारण नहीं था जिसकी वजह से वो विद्रोही नहीं बने थे। ठीक है, तो पहला देखेंगे, ईसाई धर्म फैलाने के लिए कंपनी के अधिकारियों का, ठीक है, प्रयास, जहाज पर यात्रा करने के लिए सिपाहियों का आदेश, भत्ते की रोकथाम, अंग्रेजियों अधिकारियों की असक्षमता। इसमें जो हो जाएगा ना बच्चों, ठीक है, इसमें पूछा है कौन सा कारण नहीं था। ठीक है, तो यहाँ पे कारण नहीं था मैं चौथा जाएगा अधिकारियों की अक्षमता। ठीक है, ये कारण नहीं था, बाकी सभी कारण थे। ठीक है, नील विद्रोह किसके बारे में था? रैयतकालीन खेती जो सॉरी रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी, पहला ऑप्शन। रैयत नील की खेती करना चाह रहे थे पर उन्हें जबरदस्ती रोका जा रहा था, दूसरा ऑप्शन। रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर उनसे एक अमान्य मूल्य पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी। ठीक है, नीले रंग के झंडे वाला एक विद्रोही आंदोलन था, तो यहाँ पे याद रखेंगे चौथा तो नहीं होगा, दूसरा भी नहीं हो सकता। ठीक है, पहला और तीसरे में है, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ये जाएगा क्योंकि इनसे खेती जबरदस्ती करवाई गई लेकिन इनको भुगतान भी नहीं मिला, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा। वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमिका, ठीक है, जो सॉरी स्वयं भूमि मालिकों के तौर पर, ठीक है, सरकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता था, वो थी जमींदारी प्रथा, सॉरी रैयतवाड़ी प्रथा। रैयतवाड़ी प्रथा में डायरेक्ट किसान ही क्या करता था, सरकार को टैक्स देता था। किसान डायरेक्ट जो है वो भूमि का मालिक बनके और सरकार को टैक्स को देता था, जिसकी शुरुआत मद्रास में हुई थी। फरेजी आंदोलन की शुरुआत किसने की? तो हाजी शरीयतुल्लाह, सैयद अहमद, सलीमुल्लाह, एम ए जिन्ना। उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो फरेजी आंदोलन की शुरुआत जो है वो हाजी शरीयतुल्लाह जो हैं, ठीक है जी हाँ, इनके टाइम में आपको देखने को मिलती है। जी हाँ, हाजी शरीयतुल्लाह जो हैं इनके द्वारा शुरू किया गया था। 1875 के दक्कन दक्कन के जो दंगे हुए थे उसका तत्कालीन कारण क्या था? ठीक है जी हाँ, तो याद रखेंगे पहला है अकाल की छाया, महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज पर दर, मतलब ब्याज पर, ठीक है, ऊंची ब्याज दर। उसके अलावा देखेंगे अगला ऑप्शन कहता है ऊंची भू राजस्व दर, जबरदस्ती किए गए धार्मिक सुधार का विरोध। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा ऊंची भू राजस्व दर। इसके लिए दक्कन के जो दंगे थे वह हुए थे, ठीक है जी हाँ। उसके बाद अगला क्वेश्चन 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? ठीक है, तो याद रखेंगे कोल विद्रोह जो हुआ था उस समय नाग छोटा नागपुर सिंहभूमि क्षेत्र में हुआ था, इसलिए इसका आंसर दूसरा हो जाएगा। किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? ठीक है, बिहार, पंजाब, सिंध, काठियावाड़। किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? ठीक है, पंजाब में आदिवासी नहीं, सिंध में नहीं, काठियावाड़ में नहीं, बिहार में देखने को मिलेगा। ठीक है जी हाँ, तो उसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो आपका आ जाएगा बच्चों यहाँ पे आपको कोरिलेट करके रखना है। ठीक है, आ, नहीं नहीं, आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था, बिहार में भी नहीं है, बिहार में चौकीदारी और दूसरा था, इसमें आपका पांचवा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा पांचवा। क्लियर है, उपयुक्त में से, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो आ, कोई नहीं। इनमें से कितने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की थी? ठीक है, अच्छा, विजयनगर, ठीक है, हैदराबाद का निजाम, विजयनगर का राजा, हैदराबाद का निजाम, तमिलनाडु के पॉलीगार, त्रावणकोर के दीवान। तो हैदराबाद का निजाम शुरुआत से दोस्त बना हुआ था, सब्सिडारी सहायक संधि प्रणाली को अपनाता भी है, तो ये दूसरा हो जाएगा। अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति, ठीक है, आक्रामक नीति जो है, क्लियर है, हाँ, के सिवाय, ठीक है, राय ने अपनाई थी, ठीक है। तो यहाँ पे किस वाइस राय ने अपनाई थी, ठीक है, इतना मिला हुआ है, किस वाइस राय ने अपनाई थी, तो उसमें क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, ठीक है बच्चों, थोड़ा सा देखेंगे। क्वेश्चन था अफगानिस्तान के प्रति, अच्छा बच्चों लॉर्ड लिटन गए थे, लॉर्ड लिटन ने जो था उन्होंने नीति बना चेंज कर दी थी, तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिटन, ठीक है। हाँ, वाइसराय ने अपनाई थी तो लॉर्ड लिटन नाम आ जाएगा। सती को गैर कानूनी घोषित किसने किया था? सभी को मालूम है William Bentinck was the person जिन्होंने सती के लिए खिलाफ में राजा राम मोहन रॉय की सहायता से कानून बनाया था। मतलब राजा राम मोहन रॉय ने आंदोलन किया था और फिर कानून बनाया था विलियम बेंटिक ने। इनमें से किसने अठारह सौ तिरानबे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग, भाग लिया था? तो भाई स्वामी विवेकानंद है, जिन्होंने उस समय अंग्रेजों की पूरी सोच भारत के रूप में बदल दी थी। उसके ऊपर कभी हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सभी को मालूम है भाई, सत्य है, शोधक है, समाज है, ज्योतिबा फूले, ठीक है जी हाँ। क्लियर है? नहीं बताओ, मैंने थोड़ा सा घुमाया है, ठीक है, सही है, सही है ना जी हाँ। थोड़ा सा दिमाग तो लगा ही रहे होगे, ठीक है जी हाँ। बहुत से बच्चे इसका आंसर देते समय मैंने पिछली बार भी एक बार डिस्कस किया था, सत्यार्थ प्रकाश से जोड़ देते हैं कि जल्दी जल्दी में वो दयानंद सरस्वती सत्य शोधक समाज जो है वो ज्योतिबा फुले। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? सभी को मालूम है, एनी बेसेंट, ठीक है जी हाँ। रिपीट क्वेश्चन। प्रार्थना समाज, यंग इंडिया, लोकहितवादी, सत्य शोधक समाज, रहनुमाई, रहनुमाई, ठीक है, मजदेव सभा जो है निम्नलिखित में से कौन कौन था? अच्छा चलो जोड़ लेते भाई। प्रार्थना समाज तो मालूम है आत्माराम पांडुरंग थे, मान लो पहला, तो पहला तो हो ही नहीं सकता, दूसरा आ गया ऑप्शन और तीसरा, दोनों में कंफ्यूजन है, ठीक है। यंग इंडिया, ठीक है, यंग इंडिया मोहनदास करमचंद गांधी, ठीक है, मिल गया आपको। देखो उसमें है क्या तीसरे में? नहीं है, तो फिर बच्चों आंसर हो गया आपका दूसरा, ठीक है जी हाँ, दूसरा हो जाएगा। उसके बाद आपको मिल जाएंगे लोकहितवादी के गोपाल हरि देशमुख, फिर आपको मिल जाएंगे सत्यशोधक समाज के ज्योतिबा फूले, और उसके बाद फिर आपको मिल जाएंगे नौरोजी फुरदोन जी, ठीक है, ये मिल जाएंगे आपको मजराए सभा के। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया? ठीक है, तो पंजाब में जो भूमि हस्तांतरण का कार्य था ये 1900 में पारित किया गया था, जहां तक मेरी जितनी जानकारी है लॉर्ड कर्जन के के समय में ये पारित किया गया था, ठीक है। अब इसमें क्या था कि कोई भी व्यक्ति जो गैर आदिवासियों की ज़मीन जो है, ठीक है, उनको अपने कब्जे में नहीं ले सकता, ऐसा। अच्छा, उनमें जो अभी मैंने आदिवासी में किया था ना, उसमें एक से अधिक होगा बच्चों, ये गलत किया मैंने, पंजाब में हुआ तो था विद्रोह, ठीक है, एक से अधिक होगा, वो नहीं, बिहार में भी हुआ था, पंजाब में भी हुआ था, काठियावाड़ में भी हुआ था, एक से अधिक लेंगे उसमें, उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। आंसर मैंने सही बताया था, बस उसमें एक्सप्लेनेशन में एक से अधिक लेंगे। स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित, ठीक है, थे? बिहार में जनजातीय आंदोलन, बिहार में मजदूर आंदोलन, बिहार में किसान आंदोलन, बिहार में जातीय आंदोलन। याद रखेंगे स्वामी सहजानंद जो थे वो प्रांतीय जो किसान सभा है उसकी स्थापना की थी, तो बिहार में किसान आंदोलन से संबंधित थे, ठीक है जी हाँ। बम्बई प्रेसिडेंसी की स्थापना किसने की थी? Firoz Shah Mehta, K T Telang, W C Banerjee, Tyabji. याद रखेंगे बम्बई प्रेसिडेंसी की स्थापना फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग और आपके तैयब जी तीनों लोग थे, ठीक है, जहाँ तक मेरी जितनी जानकारी है डब्ल्यू सी बनर्जी वगैरह, इसलिए इसमें आ जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक ही हो जाएगा। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किस वर्ष भारतीय सर्विस क्या कहते हैं, भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया था? बच्चों बच्चों बहुत ही अल्टीमेट क्वेश्चन है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है आपको, ठीक है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी दूसरे भारतीय थे जो आईसीएस बने थे और उन्हें 1874 में जब इनकी पोस्टिंग हुई थी सिलहट डिस्ट्रिक्ट में, शायद मेरे हिसाब से जो मेरा नॉलेज है सिलहट डिस्ट्रिक्ट में हुई थी, कुछ भूल हो गई थी इनसे, जिसके चलते अंग्रेजों ने इनको तुरंत हटा दिया था। अठारह सौ चौहत्तर की बात है ये। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ठीक है, हम सभी को मालूम है ए ओ ह्यूम, ठीक है जी हाँ, दूसरा हो जाएगा। उसके बाद इधर आ जाते हैं, फिर आप देखेंगे महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्षता की थी? ठीक है, तो अगर मैं आपको अध्यक्षता की बात बोलूँ महात्मा गांधी की, तो 1924 एक जो बेलगाम में हुआ था वहीं पे महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की थी। पुस्तक है, ठीक है, पावर्टी है, वो पार्टी लिखा हुआ गलत है, poverty un British rule India किसने लिखी थी? बच्चे बच्चे को मालूम है इसके बारे में, दादा भाई नौरोजी ने लिखी थी, जिसमें ड्रेन ऑफ वेल्थ जो है उसके बारे में आपको जानकारी देखने को मिलती है। क्लियर है जी हाँ, ये हो गया आपका 53 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर, ठीक जी हाँ। एक मिनट जब पानी पी लूँ मैं। मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहते होगी कि इसके शांति प्रिय निधन के लिए इसका सहायक बनूं। अच्छा, इतनी तुम्हारी मतलब मजाल, <laughs> वो मजाल करने वाला व्यक्ति था लॉर्ड कर्जन। जी हाँ, वो ये व्यक्ति था जिसने ये मजाक मतलब ये बोला था।
निम्न में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधियां प्रदान की गई जिसने तोपों की सलामी दी थी? जी हाँ, लॉर्ड लिटन। इसी के समय में एक हेरारकी बना दी गई और महारानी को कैसरे हिंद की उपाधि दी गई, ठीक है। बंगा दिल्ली दरबार सजाया गया था, ठीक है। रजनी पाम दत्त मतलब आरपी दत्त ने कहा वैसा साम्राज्यवाद से लड़ते भी थे, वे साम्राज्यवाद से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थे। ये तो कांग्रेस के बारे में कहा था। कांग्रेस के बारे में बोला कि उनसे जाके कभी चर्चा भी कर लेते थे, मिल भी जाते थे, कभी लड़ते भी थे। तो कांग्रेस के बारे में आरपी दत्त ने ये बात बोली थी। बाल गंगाधर तिलक और लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाने लगे कब? वे एक लोकप्रिय शिक्षक बने, उन्होंने एक लोकप्रिय अखबार शुरू किया, उन्होंने एक लोकप्रिय अखबार, ये ये एक दो बार लिख दिया, चलो भाई इसका <laughs> आंसर पहले जान लो, ठीक है। एक से अधिक चीज़ें थी इसलिए बने थे। कारण ये है, जब उनको उन्होंने एक लेख लिखा था केसरी में, मराठा केसरी आपने सुना होगा, तो उसमें एक लेख लिखा था, फिर बाद में चापेकर ब्रदर्स ने हत्या की थी रैंट की। उसके बाद माना गया कि जो हिंसा महाराष्ट्र में फैलाने का कारण इनकी साहित्यिक रचनाओं को माना गया, इसलिए इनको उस समय जेल भेज दिया गया था। और जब जेल से बाहर आए तो लोगों ने इनको जननायक के रूप में स्वीकार किया, मतलब लोकमान्य तिलक, लोकनायक, ठीक है जी हाँ। इनमें से कौन सा एक राष्ट्रवादी समाचार पत्र नहीं था? The Hindu, Bengali, the Times of India. आज भी हीरो हीरोइन की फोटो देते हैं, तो कहीं मा, मामले में राष्ट्रवादी तो नहीं होंगे, बॉलीवुडवादी हैं, ठीक है जी हाँ। ये पेपर बच्चा, एक स्टूडेंट था मेरा, मैं कौन सा पेपर पढ़ा, टाइम्स ऑफ इंडिया मंगाते, बहुत अच्छी बात। क्या समझोगे भाई उसमें, उसमें एक तो इतने सारे पेज दे देता है कि घर में बहुत पेपर हो जाते हैं। मैंने कहा रद्दी बेचने आए हो कि पढ़ने आए हो? द हिंदू पढ़ो, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ो। वो पढ़ क्या रहा है? टाइम्स ऑफ इंडिया, फोटो देखने के लिए। क्रांतिकारी गतिविधियों के साथ कौन सा, कौन हाँ, हाँ, क्या लिखा हुआ है? अच्छा, क्रांतिकारी गतिविधियों के साथ कौन सी पत्रिका जुड़ी हुई नहीं थी? पत्रिका लिखा हुआ है, संध्या, युगांतर, गदर, यंग इंडिया नहीं थी। गांधी जी कहाँ क्रांतिकारी घटना में आएंगे, तो यंग इंडिया नहीं थी, बाकी तीनों थी। नीचे दिए गए विकल्प में से राष्ट्रवादी, ठीक है, समाचार पत्र हिंदू, केसरी, बंगाली, हिंदुस्तानी सुधार के संपादक नामों का सही संयोजन कीजिए। भाई द हिंदू के तो ये थे, क्या कहते हैं, जीव सुब्रमण्यम, तो चलो भाई दो ऑप्शन तो मिल गए, तीन और चार, इनमें से कोई एक होगा। उसके बाद आ जाते हैं केसरी, बच्चा बच्चा जानता है बाल गंगाधर। अच्छा ये दोनों नाम मिल गए, चलो ठीक है, एलिमिनेट नहीं हो पाया, तीसरा निकाल लेते हैं। हिंदुस्तानी, ठीक है, और हिंदुस्तानी और उसके बाद फिर सुधारक के, ठीक है, समाचार पत्र सुधारक के संस्थापक कौन थे? उसके बाद आ जाता है हिंदुस्तानी, उसके बाद फिर आ जाता है सुधारक, ठीक है, उनके नामों का संयोजन करना है बच्चों। इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ना वो आपका बाल गंगाधर तिलक, उसके बाद फिर हिंदुस्तानी, सूर्यनाथ बनर्जी, गंगा प्रसाद, तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है, चार, इसका आंसर सिक्सटी का फोर्थ हो जाएगा। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा, यह किसने कहा था? तो भाई ये शब्द प्रयोग किया था बाल गंगाधर तिलक जी ने, ठीक है, तो देख लेते हैं बाल गंगाधर तिलक, जी हाँ। भारतीय क्रांतिकारी की जननी किसे कहा गया है? श्रीमती एनी बेसेंट, स्नेहलता वाडेकर। बेटा दूसरे नाम पढ़ने ही नहीं चाहिए जहां मैडम भीखाजी कामा हो, क्या पर्सनालिटी है। मैं एक लेक्चर लूंगा स्पेशल इस पर, पढ़िएगा एक बार, इनके ऊपर पिक्चर बनाई जानी चाहिए। अगर ये मूवी बन गई ना, किसी डायरेक्टर ने मेरी बात सुन ले और बना दे, इतनी सुपर डुपर हिट जाएगी कि शायद इससे बड़ी ओपनिंग अब तक कोई बॉलीवुड पिक्चर नहीं होगी, अगर सही से लोगों में प्रचार कर दिया। एक लेडी जिसने अपने दम पर, जिस समय महिलाओं को घर में बांध के रखा जाता था, उसने कहां कहां विदेशों में जाके चुनौती दी ब्रिटिश को, उसकी सत्ता को। मैडम भीखाजी कामा, ठीक है, एक कहते हैं कि एक ऐसा नाम नहीं है, ठीक है, आज के समय में उन लोगों के लिए एक मोटिवेशन है, एक प्रेरणा है कि एक महिला चाहे तो वह जमीन आसमान एक कर सकती है, उस मामले में नहीं, सच सही मामले में भी। अच्छा, मैडम कामा ने भारत के तिरंगी स्वतंत्र जो ध्वज है को फहराया था पेरिस, लंदन, स्टुटगार्ट से। बेटा ये नाम याद रखेंगे, स्टुटगार्ट से, देखिए वहां फहराया था। लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक, बहुत इजी क्वेश्चन, श्यामजी कृष्ण वर्मा थे। मुसलमान आ, मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं, समझिए, मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्व बचा रहेगा। ये बात जो है वो किसने बोली थी? जो डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने बोली थी ये बात, ठीक है। मेरी जानकारी में जो है कि डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने ये बात बोली थी कि अगर भारत में आपको लंबे समय तक रहना है तो कोशिश करिए कि मुसलमान जो है वह खुश रहे, ठीक है, जी हाँ। तो उसके बारे में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आगे देखेंगे, बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? तो बच्चा बच्चा जानता है, बंगाल विभाजन 1905 19 जुलाई को की गई थी। 1903 में बोला गया था और हो गई थी घोषणा जो है फाइनल 19 जुलाई 1905। कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में ठीक है किसे मृत्युदंड दिया गया था? भाई साहब वायलू को मारने वाला एक ही व्यक्ति था, ठीक है, मदन लाल ढींगरा, भाई साहब उड़ा दिया था, ठीक है, मदन लाल ढींगरा। उधम सिंह ने तो उसको जाके मारा था, इसने जो जलियांवाला बाग में डायर को, ठीक है, इंग्लैंड जाकर। अच्छा, काकोरी ट्रेन कांड में क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई थी। राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला, वीर सावरकर, वासुदेव चापेकर, भाई राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला, ठीक है जी हाँ, ये थे जिनको सजा मिली थी। इसमें पहला ऑप्शन हो जाएगा। प्रसिद्ध गीत सर पड़ोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कि रचयिता कौन है? ठीक है, सूर्य सेन, चंद्रशेखर आजाद, सरदार भगत सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल, उपयुक्त में से कोई नहीं। मुझे तो लगता है उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे वो नाम दिया हुआ ही नहीं है, ठीक है जी हाँ, याद रखेंगे। मैं आपको थोड़ा समय देता हूँ, आप में से किस बच्चे को मालूम है इसके बारे में आप यहाँ पर एक बार लिख के बताएं कि आप में से जिसको भी मालूम हो कि इसकी रचना किसने की थी, ठीक है जी हाँ। मैं आपका मतलब क्या कहते हैं इंतज़ार कर रहा हूँ आपके आंसर का। नाम कुछ ऐसे ही जुड़ा हुआ है, बस आप कंफ्यूज हो जाते हो राम प्रसाद बिस्मिल से, ठीक है जी हाँ। बताएं क्या होगा नाम बच्चों? इसका नाम होगा बिस्मिल अजीमाबादी, उन्होंने किया था उसको। सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? भगत सिंह 1907 सूरत फूट, हाँ 1907 के समय उनका जन्म हुआ था, सूरत फूट जिस साल हुई थी, ठीक है, और उन्नीस सौ उनतीस में बम फेंका था। 1907, 10 साल, 17, 10, 27, 28, 29, 22 साल के आसपास में थे, 21 साल से थोड़ा ज़्यादा, मतलब बी ऑप्शन, दो ऑप्शन, दू, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है बच्चों जी हाँ, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा 21 साल से थोड़ा ज़्यादा। चिटगांव षष्ठ छापामारी की योजना बनाई गई थी सूर्य सेन के द्वारा। बेटा चिटगांव कोई भी घटना हो सूर्य सेन, ठीक है जी हाँ, क्लियर है। इंडिया फॉर इंडियंस किताब uh, किसने लिखी थी? सी आर दास ने, एम जी रनाडे ने, बी डी सावरकर ने और फिर एस एन बनर्जी ने। अब आपको बताना है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी थी, ठीक है, ये किताब सी आर दास ने लिखी थी। फैक्चुअल क्वेश्चन है, सी आर दास ने किताब लिखी थी, याद रखेंगे इसके बारे में। उसके बाद क्वेश्चन आ जाता है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया था? भाई पृथक निर्वाचन मंडल तो 1909 में आया था, ठीक है जी हाँ, तो बाकी सब तो नहीं नहीं, पृथक निर्वाचन मंडल, ये पृथक निर्वाचन मंडल की बात कर रहा है, थोड़ा कंफ्यूजन है बच्चों, बताओ, थोड़ा सा क्वेश्चन मज़ेदार आया है जिसमें आपको दिमाग लगाना है। जी हाँ बता दो, जल्दी बता दो, थोड़ा सा घुमाया फंस गए, यही होगा।
ठीक है, 1909, ठीक है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? भाई साहब स्वदेशी आंदोलन, ठीक है, जी हाँ। निम्न में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? ठीक है, तो महात्मा गांधी का अगर भारत में पहला सत्याग्रह देखेंगे बच्चों, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं चंपारण में किया था गांधी जी ने सबसे पहला सत्याग्रह, तीसरा आंसर हो जाएगा। फिर है निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो भाई सामला दास कॉलेज भावनगर, ठीक है, जी हाँ, भावनगर गुजरात, सामला दास कॉलेज, ये होगा आंसर, ठीक है। प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिया सॉरी इंडिया कह रहा हूँ, इंडिगो की खेती, ठीक है, करने वाले किसानों आ, किसानों के दमन का चित्रण किया गया था, कि रचना किसने की? नील दर्पण, दीन बंधु मित्र, बहुत ही फेमस नाम है, ठीक है, जी हाँ। आगे देखेंगे, बिहार में तीन कठिया में नील की खेती के लिए भूमि कितना भाग असमानता एक कट, एक बीघम बीस कट्ठा, तीन बटा बीस, कहाँ है? ये लो आंसर, ठीक है। हाँ, भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन किस अधिनियम से हुआ था? उच्चायुक्त जो आया था ना ये आदमी, भारत सचिव इंडियन सेक्रेटरी की मदद करने के लिए आया था। इस आदमी को भेजा जाएगा 1919 के अधिनियम में। जी हाँ, जब डायरकी वगैरह सिस्टम आया था तभी इसको भेजा गया था 1919 के अधिनियम में, ठीक है, जी हाँ। तो ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे याद रखना है। आगे, जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ था? गांधी जी ने बोला था जैसे हिमालयन ब्लंडर, रॉलेट सत्याग्रह, ठीक है। डॉक्टर सतपाल और किचलू पकड़े गए थे, फिर बाद में पूरा इंसिडेंट हुआ, फिर गांधी जी ने बोला हे भगवान मैंने क्या कर दिया, हिमालयन ब्लंडर बोला। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि भाई जलियांवाला बाग, ठीक है, हाँ, इसी के लिए वापस की थी। लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को गोली से मारा उधम सिंह ने, जाकर गोली मार दी थी वहीं पे, ठीक है। थिएटर में भी देरी लग रही थी, बोला आता हूँ काम निपटा के तब पिक्चर देखेंगे, ठोक दिया, फिर आए पिक्चर देखने, पकड़ लिए गए, उसी समय पकड़ लिए गए थे। खैर तो गांधी जी के असहयोग आंदोलन में लोगों को शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया, फलस्वरूप सरकार के राजस्व में भारी कमी आई। एक प्रदेश की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने के लिए प्रेरित किया। तो सरकार भाई साहब तुम्हारी है। जी हाँ, इन्होंने बोला जूलियस सीजर, नेपोलियन लोग शराब पीते थे।
क्या गजब काम करते थे। उड़ीसा और बिहार की सरकार में बहुत रेवेन्यू गिरा था और बिहार की सरकार ने वो नाम निकाले थे, जूलियस सीजर, ठीक है, नेपोलियन, ऐसे बहुत से नाम निकाले थे, बोले अलेक्जेंडर, सब पीते थे, बड़े बड़े लोग थे। वहीं आज बिहार में शराबबंदी और फिर मामला देख रहे कितना हो रहा है। खैर कोई बात नहीं, बहुत चुन के क्वेश्चन पूछा गया था जबरदस्त। अगला देखेंगे, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा था, जबकि उनकी परीक्षा का केवल कुछ ही बीस दिन शेष बचे थे। ये ऐसा तीव्र काम जयप्रकाश नारायण ही कर सकते हैं। भाई साहब कॉलेज छोड़ दिया, बोला आप जा रहा हूँ दूसरे काम में लगने। <clears throat> सारा बंदी, सारा मतलब टैक्स बंदी, कर नहीं देना मतलब कर का भुगतान नहीं करना। सारा बंदी आंदोलन में किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है, बारदोली के बाद में हुआ था। कोई कर नहीं इसे कहते, कोई कर नहीं आंदोलन। स्वराज दल की स्थापना किस आंदोलन की असफलता के बाद हुई थी? ठीक है, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद में मैंने अभी बताया सी आर दास मोतीलाल नेहरू ने इसकी स्थापना की थी, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी। 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? अभी नाम आ गया, ठीक है, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, ठीक है, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। अतः सदैव सहमति के साथ और अक्सर वाणिज्य मंडल के निर्देश पर निर्देशों पर भारत सरकार चलती है और इसे व्हाइट मेंस बोर्ड कहा जाता है। यह किसने कहा था? बंकिम चंद्र चटर्जी, महात्मा गांधी, सच्चिदानंद सिन्हा, राजेंद्र प्रसाद, उपयुक्त में से कोई नहीं। बता दो, पहले दो ऑप्शन नहीं होंगे, मैं बता देता हूँ, बस दो ऑप्शन में गेम खेलना है, जल्दी बता दो इसका आंसर क्या होगा। Tell me which one is going to correct answer, बताएं। सच्चिदानंद सिन्हा जी, ठीक है जी। आगे देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? जिस दिन तिरंगा फहरा दिया था भाई साहब, छब्बीस जनवरी 1930, ठीक है। हाँ, 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था भाई साहब? अपने आश्रम साबरमती से, ठीक है। हाँ, नमक सत्या, और फिर बोला भी था दोबारा साबरमती तभी आऊंगा जब कुछ भाई हासिल करके आएंगे, आज़ादी लेके आएंगे। नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में से लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध के द्वारा सरकार का विरोध किया था? भाई साहब चौकीदार, चौकीदारी टैक्स नहीं देंगे, उसका विरोध हुआ था। दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? सबको मालूम है, चौबीस दिन चली थी यात्रा। उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किस किसने संगठित किया था? खान अब्दुल गफ्फार खान, जो सीमांत गांधी के नाम से भी जाने जाते, लाल कुर्ती आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया?
कांग्रेस ने बेटा पहले और तीन दूसरे में नहीं लिया था, इसका मतलब पांचवा हो जाएगा, मतलब ये उपयुक्त में से एक से अधिक। केवल दूसरे में महात्मा गांधी गए थे कांग्रेस की तरफ से एकमात्र, और पहले और तीसरे का विरोध कांग्रेस ने किया था। किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू, देखिए किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हम एक ऐसी कार दी गई है जिसमें सब ब्रेक थे, इंजन ही नहीं चल तो रही नहीं है, ब्रेक ब्रेक लग रहे हैं, ठीक है, उसका नाम था 1935 का अधिनियम। जी हाँ, इस अधिनियम के लिए ये शब्द बोला गया था, ठीक है। आगे देखेंगे, फरवरी 1938 में बिहार की चुनी हुई सरकार ने किस कारणवश इस्तीफा दिया था? ठीक है, बिहार की चुनी सरकार थी, किस कारण से इस्तीफा दिया था? भारत का युद्ध में शरीक होना, गांधी के आह्वान पर अंग्रेजों के खिलाफ सत्याग्रह, अंग्रेजों द्वारा लगाया गया भारी कर। नहीं बेटा, ये चौथा था, राजनीतिक बंदियों को छोड़ना। बिहार के साथ साथ यूपी जो अवध यूनाइटेड प्रोविंस था उसने भी रिजाइन कर दिया था वहां की सरकार ने। बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? स्वामी सहजानंद, बहुत इजी है। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था। हाँ, किसान कांग्रेस अखिल भारतीय हैं, ठीक है बेटा, इसका आंसर जो हो जाएगा ना 1936 हो जाएगा, ठीक है जी हाँ, क्लियर है। 1936 में किया गया था। अगर आप लोग को लगता है कोई दूसरा तो मुझे बताएंगे, अगर आपको कंफ्यूजन लगता है तो। मुझे तो मालूम है कि 1936 में किया गया था। मोस्ट प्रोबेबल आंसर इसका जो होगा 1936 होगा। 1936 में लखनऊ में, क्योंकि अगला ही लिखा हुआ है। <laughs> ठीक है, प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो the correct answer Swami Sahajanand Saraswati को। इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना किसने की थी? की स्थापना लॉर्ड कर्जन ने की थी, रजवाड़े और उनके बच्चों को ट्रेंड करने के लिए इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स, ठीक है जी हाँ। इसका जो आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है, that is going to be Lord Curzon. उपयुक्त में से कोई नहीं, सॉरी, नाउ और नेबर पैम्पलेट किसने लिखा था? कैम्ब्रिज में अगला बंदा पढ़ रहा था, नाम था रहमत अली, इन्होंने ही बोला था अलग राज्य पाकिस्तान शब्द देने वाले यही थे। पाकिस्तान, पी फॉर क्या कहते हैं उसको, पंजाब, <laughs> ठीक है, A for Afghanistan, K for Kashmir और तान फॉर बलूचिस्तान। तो पाकिस्तान इतने इलाकों को, यस फॉर अपना सिंध, तो पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, सिंध और बलूचिस्तान मिलाकर पाकिस्तान। ये बात रहमत अली जो कैम्ब्रिज में पढ़े थे उस समय, इनके द्वारा ये बातें बोली गई थी, ठीक है। हाँ, मतलब पैम्पलेट निकाला गया, उसमें बताया गया कि पाकिस्तान इतना होना चाहिए, the separate nation for the Muslim class people. व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? बच्चा बच्चा जानता विनोबा भावे, और दूसरे अगर पूछेंगे तो जवाहरलाल नेहरू। इनमें से कौन 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में फेमस वकील थे? तो भाई साहब भोला भाई देसाई।
ठीक है जी हाँ। अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस कौन जुड़े हुए थे आईएनए आंदोलन में? याद रखेंगे शीलभद्र याजी। कैबिनेट मिशन भारत आया फरवरी नहीं बेटा, 1946 मार्च में आया था, कोई नाम नहीं है। 1946 मार्च में आया था, नाम ही नहीं है, तो आप ये लगा दो उपयुक्त में से कोई नहीं। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जेबी कृपलानी, 1947। ठीक है, जेबी कृपलानी। ठीक है, हाँ, ये महात्मा गांधी से चंपारण में मिले भी थे। चलो खैर बहुत अच्छी बात है, आगे देखेंगे। उपयुक्त में से एक मतलब सॉरी <laughs> राज्य विभाग की स्थापना, राज्य विभाग वही मतलब सरदार पटेल, जब रजवाड़ों को एकत्रित करने का काम किसने किया था? सरदार पटेल ने। ठीक है जी हाँ, आज़ादी के बाद में। ब्रिटिश शासन काल में संविधान के विकास में ठीक है कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? रेगुलेटिंग एक्ट, चार्टर एक्ट, भाई protection of civil rights act 1955, ये नहीं होगा ना, ब्रिटिश काल की बात ही नहीं है। ठीक है हाँ, बाकी तो सब थे। अगस्त 1923 के बाद 1923 के बनारस हिंदू सभा के अधिवेशन का अध्यक्षता किसने की थी? पंडित मदन मोहन मालवीय। ठीक है बच्चों जी हाँ, उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पंडित पंडित मदन मोहन मालवीय। ठीक है जी हाँ, इसकी जानकारी रखेंगे। फिर अगला है, भारत में प्रथम रेलवे लाइन ब्रिटिश गवर्नर के समय भाई लॉर्ड डलहौजी के समय अठारह सौ तिरपन मुंबई से थाने, और दूसरी लाइन जो लाई गई थी वो बंग कलकत्ता से रानीगंज बंगाल में। अच्छा, मुंगेर के बरियाताला, मुंगेर का, ठीक है, मुंगेर का बरहीताला विरोध का उद्देश्य क्या था? ठीक है बताइए भाई। बकास्त भूमि की वापसी की मांग, मुस्लिम किसानों के शोषण बंद हो, जमींदारी की प्रथा की समाप्ति, वर्ग युद्ध की शुरुआत करना, उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। Find out the correct answer, बता दो बच्चों। ठीक है लिख लीजिए, बकास्त भूमि की वापसी की मांग। अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस, ठीक है, कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? छप्पन में आई थी, दिसंबर में, हाँ, और सत्तावन में विद्रोह हुआ था मई में। क्लियर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह किस, अरे भाई साहब गालिब साहब, गालिब जी थे उस समय जब विद्रोह हुआ तो उसको देखा था गालिब, और गालिब नाम भी बहुत मशहूर। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी?
James Outram and W Taylor ने। ठीक है, पागलपंथ की स्थापना किसने की थी? करम शाह ने। पागलपंथी आंदोलन चला था, करम शाह थे। रामोसी विद्रोह को सही रूप में किस भौगोलिक इलाके में हुआ था? रामोसी पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट में हुआ था। ठीक है, जी हाँ, पूर्वी घाट में नहीं, पश्चिमी घाट में। वघेरा विद्रोह कहाँ हुआ था? बड़ौदा में हुआ था। ठीक है, मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम कुंड। ठीक है, जी हाँ, ये आंसर हो जाएगा। आपको लगेगा मैं जल्दी जल्दी आंसर लगा रहा हूँ, बेटा मैं आठ साल से पढ़ा रहा हूँ, उसके पहले पढ़ता था, और ये हम मैं यूपीएससी पढ़ाता हूँ और अभी आपके bpsc में हूँ, आगे चल के आपके लिए कोर्स भी ला रहा हूँ, बहुत डिटेल पढ़ाएंगे, बहुत मज़ा आएगा। जितना आपका प्यार सम्मान मिलेगा उतना काम आगे बढ़ता जाएगा। अठारह सौ अठहत्तर का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? रिपन ने रद्द किया, लिटन ने लगाया था। स्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया था? जमींदारों के साथ। निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः, ठीक है, उदारवादियों की नीति का प्रचारक था? New India, Leader, Young India, ठीक है, फ्री प्रेस जर्नल लीडर था। उन्नीसवीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलन ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? बुद्धिजीवी, नगरीय उच्च जाति, निर्धन सब और उदार रजवाड़े। ठीक है, इसमें क्या लिखा हुआ है? पहला, दूसरा, तीसरा हो जाएगा, तीसरा आंसर हो जाएगा बच्चों, पहला, दूसरा, तीसरा। ठीक है, जी हाँ, क्लियर, पहला, दूसरा, तीसरा। ठीक है, हाँ, बस चौथे को छोड़कर बाकी सभी थे, उदार रजवाड़ों को छोड़कर। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद, अरे न्यू हिंदुज्म स्वामी विवेकानंद। ठीक है, बाद में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ। ठीक है, भारत में नारी आंदोलन भाई ज्योतिबा फूले, ये यहाँ पे नाम। ठीक है, सत्यशोधक समाज, ज्योतिबा फूले, विधवाओं के लिए आश्रम, सारी चीज़ें। राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी, सबसे प्रमुख तो था इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता। ठीक है, किसने कहा था, सूर्यनाथ बनर्जी वाली जो अभी हमने डिस्कस किया था, किसने कहा था कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? सर सैयद अहमद खान, जिन्होंने अलीगढ़ आंदोलन की शुरुआत की थी, उन्होंने कहा था ये। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना उन्नीस सौ छह में हुई थी, स्वदेशी जब आंदोलन शुरू हुआ था। शेरे पंजाब के नाम से कौन मशहूर है? लाला लाजपत राय। अभिनव भारत से कौन संबंधित हैं? B D Savarkar.
ठीक है, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? मुजफ्फरपुर में मेरे हिसाब से 1908 होगा। ठीक है, हाँ एक बार आप चेक कर सकते हैं, 1908 होगा। ठीक है, इसी समय मेरे हिसाब से जो कहते हैं कि खुदीराम और प्रफुल्ल चाकी चाकी जो थे, ठीक है, हाँ उसमें किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। मेरे हिसाब से तो घटना यही लग रही है, बाकी आपको जैसा भी लगे आप मार्क कर लेंगे। इस वर्ष हिंदुस्तानी रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी? एच आर ए उन्नीस सौ चौबीस, ये है एच एस आर ए उन्नीस सौ अट्ठाईस, एच आर ए उन्नीस सौ छब्बीस चौबीस। ठीक है, फिर आ जाते हैं। न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड लेख श्रृंखला में सर्वहारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कांग्रेस की आलोचना की गई थी। इनके लेखक कौन थे? अरविंद घोष। ठीक है, अरविंद घोष। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? निष्क्रिय विरोध भी तो हमारे यहाँ पे अरविंद घोष जी ने ही किया था। ठीक है, जी हाँ, 133 नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर भी आपका अरविंद घोष ही होगा। ठीक है, तो don't be confuse with it, Aurobindo Ghosh होगा। ठीक है, आगे देखेंगे। स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, ठीक है, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा किसने की थी? ठीक है, बताइए भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अल्टीमेट क्वेश्चन है। ठीक है, इस क्वेश्चन को देख के लग रहा है कि हाँ चलो bpsc ने भी क्वेश्चन कभी पूछा था उस लेवल पे। स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, ठीक है, ये बोला था सी राजगोपालाचारी ने, जहाँ तक मेरी जितनी नॉलेज है। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने से, ठीक है, सॉरी ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार ने सैडल सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग का आयोग की नियुक्ति की थी, तो सैंडलर विश्वविद्यालय 1917, ठीक है, जी हाँ, क्योंकि चंपारण के बाद में अगले साल सत्रह में, या वो चंपारण के समय की बात है, उसी समय सत्रह में इसके बारे में हमें जानकारी देखने को मिलती है। क्लियर है? जी हाँ, चलिए 1917 हो गया। नोआखली में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? प्यारेलाल, नाम याद रखना, प्यारेलाल। निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह के आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था? गांधी जी वायकोम में नहीं गए थे। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र थे रेवरेंड चार्ली एंड्रूज। एक बहुत अच्छा किस्सा है, जब मैं लेक्चर लूँगा तब बताऊंगा। निम्न उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक आईसीसी के खजांची रहे थे? 1930 में जेल भी गए। आईसीसी के खजांची भी थे, 1930 में जेल भी गए थे। नाम बताइए बच्चों क्या होगा, जल्दी बताइए। ठीक है, पहला ऑप्शन है जीडी बिरला, दूसरा जमनलाल बजाज, ठीक है, ठीक है, जेआरडी टाटा, बालचंद्र हीरानंद, जमनलाल बजाज, सॉरी जमनालाल बजाज। बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ की स्थापना कब हुई थी? जिस साल असहयोग आंदोलन हुआ था, 1920। ठीक है, किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के, के एक से आ, एक ऐसे अवसर के रूप में देखे जाने की बात की जो वर्षों में नहीं आएगा? तो महात्मा गांधी ने बोला था कि अगले कई वर्ष में ऐसा समय नहीं आएगा और हमें आ, इनका सपोर्ट करना चाहिए। सत्यार्थ प्रकाश की रचना स्वामी दयानंद सरस्वती। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना madam S P Blavatsky, colonel Olcott, और भारत में उसको लीड करने का कार्य किया था एनी बेसेंट ने लीड किया था, बस नेतृत्व। महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री नियुक्त किया गया अठारह सौ अठहत्तर लिटन के टाइम, हाँ अठारह सौ सतहत्तर, अठहत्तर में तो वर्नाकुलर एक्ट आया था जिसमें हमने बुराई की थी। अठारह सौ सतहत्तर में बांग्ला ये दिल्ली दरबार सजा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में, ठीक है, कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? 72 रेली गेट, गोकुलदास तेजपाल हॉल। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन किस स्थान पर हुआ? सत्ताईसवां अधिवेशन, सत्ताईसवां अधिवेशन, अधिवेशन सत्ताईसवां। बिहार पीसीएस का क्वेश्चन है, हटा दो ऑप्शन, निकाल दो, बता दो, रांची तो होगा नहीं, बांकीपुर, अब बता दो आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। ठीक है, बांकीपुर नहीं होगा, वही होगा भैया, बांकीपुर। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आंदोलन गरम पंथियों की प्रभावाधीन आया। अरे भाई 1906 स्वदेशी आंदोलन 1906 में, ठीक है, मिंटो शिमला, मिंटो से शिमला में मुसलमान के शिष्टमंडल ने, अरे भाई वो पृथक निर्वाचन के लिए गए थे, कहाँ है ये, इसके लिए गए थे। 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? ठीक है, कृषक वर्ग, जनता, मजदूर, औद्योगिक कर्मी आए थे क्योंकि मिल स्ट्राइक था। किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन का असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? तो हिसाब से यार ये तो शायद छपरा में थे ना, ठीक है, हाँ बताओ भाई किस में थे, जल्दी बताइए।
जी हाँ बच्चों, छपरा में थे। ठीक है, पेपर 150 कंप्लीट, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, मैंने बहुत फास्ट कराया है, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, अगर कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ करेंगे। अब मिलेंगे मोस्ट प्रोबेबल एमसीक्यू में, जहाँ पे मैं बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।
हेलो दोस्तों, psc Wallah के इस यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। होप कि आपकी तैयारियां जबरदस्त तरीके से चल रही होंगी और हर सब्जेक्ट बहुत बेहतर आप कर रहे होंगे, बहुत अच्छे से तैयार कर रहे होंगे। जनरल साइंस का वन शॉट वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड किया था इस चैनल पर, जो कि आप लोगों ने होप की बहुत अच्छे से देख लिया होगा और वो पूरा का पूरा तैयार कर लिया होगा। अभी हाल में आप लोगों से एक टेस्ट लिया गया था या एक क्वेश्चन पेपर अपलोड किया गया था, तो उसको आप लोगों ने देखा होगा। तो इसमें बहुत, इसमें जो 150 क्वेश्चन जनरल साइंस के थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, तो वो क्वेश्चन भी आपको दिए गए थे, साथ ही साथ उनका आंसर डिस्कशन भी बहुत डिटेल में किया गया है, उनका आंसर भी बताया गया है, डिटेल में डिस्कशन भी किया गया है। लेकिन मैंने जब उस पेपर को देखा तो मुझे लगा कि कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको अगर डिस्कस डिटेल में और कर दिया जाए तो ये आपके एग्जामिनेशन में जो एग्जामिनेशन में जो मार्क्स होंगे उसमें ऐड एड ऑन की तरह से काम करेगा। मतलब कि कुछ क्वेश्चन हो सकता है कि इस डिस्कशन से डायरेक्ट आपके एग्जाम में मिल जाएं, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा कुछ जो हम लोगों ने वो वन शॉट वीडियो दिया है वो तो है ही, वो तो बहुत ही बेहतर तरीके से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जानने का एक बहुत ही बेहतर तरीका है, बहुत ही बेहतर वीडियो उस तरीके से उसको तैयार किया गया, बहुत मेहनत उस पर की गई है। साथ ही साथ इसमें मैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस का, इस जो आपको 150 क्वेश्चन का ये पेपर मिला था उसमें से कुछ क्वेश्चन का ऐसा डिस्कशन करने जा रहा हूं जिससे कि वो नॉलेज जो आपको उस वीडियो में वन शॉट जनरल साइंस के वीडियो में मिली है उसमें आपको कुछ और नई बातें भी पता चल जाएं, कुछ नई और नई बातें भी मैं ऐड ऑन कर दूं, जिससे कि आप लोगों के हो सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन इस इस पोर्शन से आपको डायरेक्ट मिल जाए, ठीक है। तो ये बहुत ही समझ लीजिए एक एड ऑन वीडियो होगा और उस वीडियो को जिन्होंने नहीं देखा है उसे ज़रूर देख लेंगे, वन शॉट वीडियो जो हमने अपलोड किया है। और साथ ही साथ इस वीडियो में भी आप लोग जिन्होंने देख रखा है इस वीडियो को भी कंप्लीट देखें, कुछ चीज़ें आपको और नई मैं बताता हूं, कुछ और नई जानकारियां भी मैं देता हूं, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला एक क्वेश्चन डिस्कशन कर देते हैं, जैसे कि कड़वाहट के लिए मानव जीव का संवेदनशील क्षेत्र कौन सा है, यानी कि जो बिटरनेस होती है, कड़वाहट होती है, वो मानव की जीभ में कहाँ महसूस होती है। तो उसका जो यहाँ पर आंसर दिया गया था, आंसर दिया गया था तो ये है पीछे का भाग में, पीछे के भाग में कड़वाहट हमें महसूस होती है। तो देखिए जो हमारी हमारी जो जीभ है, जो हमारे जो जीभ है उस या हमारी टंग है, तो इसमें अलग अलग पार्ट होते हैं और अलग अलग पार्ट अलग अलग चीज़ों को महसूस करते हैं। तो याद रखिएगा, अगर बिटरनेस आपको महसूस करनी है, ठीक है, यानी कि कड़वाहट महसूस करनी है, तो ये हमारी जीभ के पीछे वाले पार्ट से होता है। अगर आपको सोर, आपको खट्टा जैसा महसूस करना है, ठीक है, तो वो हमारे ये जीभ के किनारे वाले भागों से होता है। इसके अलावा जो मीठापन होता है वो जीभ के मतलब आगे वाले टिप से होता है, ठीक है, टिप से होता है, आगे वाले पार्ट से होता है। सॉल्टी अगर महसूस हो, नमकीन अगर आपको महसूस करना हो, आ, मतलब नमकीन जो हमें महसूस होता है वो नमकीन जो है वो हमारे इन किनारे यानी नोक से पीछे वाले जो भाग होते हैं, ठीक है, इधर की तरफ दाएं बाएं वाले भाग होते हैं नोक के पास में, वहां से हमें जो है वो सॉल्टी यानी नमकीन महसूस होता है। और ये जो बीच वाला पार्ट होता है ये उमामी, उमामी टेस्ट का मतलब जैसे है कि आप चिकन खाते हैं, मटन खाते हैं, तो वो जो एक फीलिंग आती है उमामी टेस्ट उसे बोलते हैं, तो उसके लिए ये बीच वाला पार्ट होता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो इस मान लीजिए इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि बिटर के लिए यानी कि जो कड़वाहट होती है उसके लिए कौन सा भाग जो है जिम्मेदार है, तो हो सकता है कि अगली बार पूछ लिया जाए कि आपसे मीठे के लिए कौन सा भाग जीभ का जिम्मेदार होता है, तो आप बताएंगे कि ये आप, आप आगे वाला भाग जो होता है, टिप वाला भाग होता है। तो ये ये चीज़ आपको पता हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात करते हैं अदरक तना है जड़ नहीं, क्योंकि, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। अदरक जो है वो स्टेम है, ठीक है, जो हमारा अदरक होता है वो स्टेम है, इस जड़ जड़ नहीं है, क्यों नहीं है? इसका आंसर ये था कि यह मिट्टी में ये, इसका आंसर ये था कि ये इसमें नोड और इंटर नोड पाए जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो आप अदरक देखते होंगे, ऐसे मान लीजिए अदरक होती होगी तो इसमें थोड़ी थोड़ी दूर में ऐसी ऐसी लाइन्स बनी रहती हैं, ये लाइन्स बनी होती हैं, ठीक है। तो ये नोड और इंटर नोड कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? नोड और इंटर नोड कहलाते हैं। यहीं से जो है वो स्टेम्स निकला करती हैं, यानी कि इसी यहीं से नई ब्रांचेस निकल सकती हैं, स्टेम्स निकल सकती हैं, स्टेम्स निकल सकती हैं। तो इसे नोड और इंटर नोड कहते हैं। तो ये नोड और इंटर नोड जो है वो अदरक में मौजूद होती है, इसी वजह से ये स्टेम है यानी कि तना है, जड़ नहीं है। इसके अलावा मैंने आप लोगों के लिए और एड ऑन किया है कि कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कौन सी चीज़ कहाँ मतलब जड़ है या तना है या तना है या कोई और अन्य भाग है जो हम लोग यहाँ पर आ, मतलब यूज़ कर यूज़ करते हैं, खाने में यूज़ करते हैं। तो पौधे के विभिन्न भागों में भोजन माना जाता है, जड़, तना, पत्ती, फूल, बीज आदि। पौधों की जड़ें भोजन के रूप में हम पौधों की कुछ जड़, जड़ों के रूप में यूज़ करते हैं। तो पौधे की कौन सी कौन से ऐसे पौधे होते हैं जिनकी हम जड़ें उपयोग करते हैं, तो याद रखिएगा, हो सकता है इसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो याद रखिएगा गाजर, मूली, चुकंदर, ठीक है, शकरकंद, सलजम, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी की सारी चीज़ों का की जड़ें हम यूज़ करते हैं खाने में, इसकी जड़ें यूज़ करते हैं, ठीक है। और तनों की बात की जाए, किसका हम तना उपयोग में लाते हैं, तो तने में याद रखिएगा प्याज, आलू, अदरक, लहसुन, गन्ना, इनकी इनके तने को हम खाने में यूज़ करते हैं। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन इससे इससे आपको मिल सकता है। पौधों की पत्तियों की बात की जाए तो पौधों की पत्तियों में जैसे कि पालक है, गोभी है, हम उस पौधे की पत्तियां उपयोग में लाते हैं, खाने के उपयोग में लाते हैं। पौधे के फूल की बात की जाए कि किसका हम पौधे का कौन सा कौन सा ऐसा पौधा है जिसके हम फूलों का उपयोग करते हैं खाने के लिए, तो केले के पौधे का फूल उपयोग होता है। ये केले के पौधे का फल भी उपयोग होता है, याद रखिएगा जो केला होता है वो फल है, लेकिन उसके अलावा हम के, केले के पौधे के पौधे के फूलों का भी उपयोग करते हैं, कद्दू का पौधे, कद्दू के पौधों में भी हम फूलों का उपयोग करते हैं, ठीक है। पौधे के फल यानी कौन ऐसे पौधे हैं जिनके हम फलों का उपयोग करते हैं, तो सीधी सी बात फल तो आपको पता ही है कि सेब है, अमरूद है, अंगूर है, आम है, ये सब जो है फलों का, का उपयोग हम खाने के लिए करते हैं। पौधे के बीज या कहाँ हम यू उपयोग करते हैं, तो जैसे गेहूं है, चावल है, मूंगफली है, दालें हैं, तो इनके बीजों का इस्तेमाल हम खाने के लिए करते हैं। तो एक पूरी लिस्ट मैंने आपको डिस्कस कर दी, जिससे कि अब अगर कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बता सकते हैं। जो नॉर्मली हम लोग जो, जो खाने के लिए सब्जियां उपयोग करते हैं तो कौन सा जड़ है, कौन सा तना है, ये सारा मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं तो निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल है, फल नहीं है, ठीक है, सच्चा फल नहीं है पूछा गया है। तो सच्चा फल नहीं है तो इसमें सेब, अंगूर, खजूर, आल बुखा, आलू बुखारा ये सब कहा गया है। तो याद रखिएगा सेब जो है वो सच्चा फल नहीं है। तो फिर सच्चा फल होता क्या है समझिएगा। सच्चा फल क्या होता है कि जब आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने आप लोगों को जब पहले वीडियो, जो पहला वीडियो मैंने वन शॉट वीडियो भेजा तो उसमें मैंने बताया था कि फ्लावर होता है, तो फ्लावर का फ्लावर का एक जो फूल होता है उस फूल के का एक अंडाशय होता है, ठीक है। तो फ्लावर का एक पार्ट होता है जो इसका अंडाशय यानी ओवरी होता है। तो ये ओवरी जो है यानी फ्लावर है, ठीक है, फ्लावर है तो उसकी जो ओवरी होती है, ठीक है, फ्लावर है यानी फूल है, तो उसकी जो ओवरी होती है यानी अंडाशय जो इसका होता है, ये अंडाशय जब अंडाशय जब फूल कर, ठीक है, फूल कर और फ्रूट में बदल जाता है यानी कि फल में बदल जाता है। अगर अंडाशय ही फूल जाइए, अंडाशय है ये ओवरी है फू, फूल की, तो अगर यही अंडाशय जो है या ओवरी फूल कर फल में बदल जाए, ऐसे फल में बदल जाए, ठीक है, फल में बदल जाए, तो इसे हम लोग बोलते हैं ट्रू फ्रूट्स यानी कि सत्य फल कहते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रू फ्रूट्स या सत्य फल बोलते हैं, ठीक है। तो सत्य फल क्या होते हैं? जिनका जि, जिस पुष्प का, जिस फ्लावर का जो अंडाशय, वो अंडाशय जो है वो फूल कर फल में बदल जाए तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? सत्य फल बोलते हैं। और सत्य फल के जो एग्जाम्पल हैं उनमें से आम है, अंगूर है, अनानास है, आंवला है, खजूर है, अखरोट है, ठीक है। तो ये सब जो है वो सत्य फलों के एग्जाम्पल हैं जिनके जिनके फूल के अंडाशय जो है वो फूल कर बाद में फल में बदल जाते हैं। तो ये सब सत्य फल के उदाहरण हैं। सत्य फल के उदाहरण आम, अंगूर, अनानास, आंवला, खजूर, अखरोट है। इसी के अलावा जो है अगर फ्लावर का अंडाशय को छोड़कर, अंडाशय को छोड़कर कोई अन्य भाग, ठीक है, या हो सकता है उसका सेपल, सेपल जो है वो अन्य भाग जो है वो फूल कर फल बना दे, ठीक है, उसका जो है वो अदर, मतलब बस इतना समझ लीजिए, अंडाशय के अलावा कोई अन्य भाग अगर फूल कर फल बना ले, ठीक है, फूल कर फल बना ले या परिवर्तित हो जाए फल के अंदर, अंडाशय को छोड़कर कोई अन्य भाग जो है वो फल में परिवर्तित हो जाए, तो उसे हम लोग, तो उस तरीके का जो फल होता है जो कि अंडाशय से नहीं बना होता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं फॉल्स फ्रूट बोलते हैं, उसे हम लोग फॉल्स फ्रूट बोलते हैं या असत्य फल बोलते हैं, असत्य फल या आभासी फल बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें उदाहरण है जैसे सेब है, केला है, स्ट्रॉबेरी है, सहतूत है, ये सब जो है असत्य फल हैं, मतलब कि फॉल्स फ्रूट की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। ये जो है बनते हैं लेकिन अंडाशय से नहीं बनते हैं, पुष्प के अंडाशय से, फ्लावर के ओवरी से नहीं बनते हैं, बल्कि अदर देन ओवरी से बनते हैं, अंडाशय से बनते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है सत्य और असत्य फल। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है, ठीक है। तो पौधे के किस भाग से, ये बहुत जगह पे एग्जाम में पूछा जाता है लौंग के बारे में, अलग-अलग जो है वो अलग-अलग जो मसाले होते हैं वो कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं, इसके बारे में अक्सर जो है पूछा जाता है। तो याद रखिएगा लौंग एक मसाला है जो पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है, तो फूल की कली से प्राप्त होता है। लौंग आपने देखा होगा ना, ऐसे ऐसे करके रहती है, ऐसे इस तरीके के करके लौंग होती है। तो ये लौंग जो है वो किससे प्राप्त होती है, फूल की कली से प्राप्त होती है, ठीक है। तो लौंग, तो अब मैंने यहाँ पर और उदाहरण भी दे दिए हैं, तो इसको भी याद कर लीजिएगा। देखिएगा यहाँ से बहुत क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, डायरेक्टली मिल सकते हैं, तो इसलिए बहुत अच्छे से तैयार कीजिएगा, ठीक है। तो मसाला एक बीज फल चल मतलब होता है। तो लौंग जो है, लौंग की अगर बात की जाए तो लौंग जो है वो फूल से प्राप्त होती है, यानी कि लौंग जो हम लोग खाते हैं, ठीक है, तो वो फूल से प्राप्त होती है। दालचीनी जो होती है वो भीतरी छाल यानी छाल से प्राप्त होती है, पौधे की छाल से प्राप्त होती है। यानी वो मसाले जो वो मसाले जो कि हम लोग घरों में यूज़ करते हैं, खाने में यूज़ करते हैं, पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है, तो लौंग फूल से प्राप्त होती है। दालचीनी जो है वो छाल से प्राप्त होती है, ठीक है। बार्क, बार्क, ठीक है, बार्क से प्राप्त मिलती है। हल्दी जो होती है वो तने से प्राप्त होती है। हल्दी क्या है, एक तरीके का तना है, उससे प्राप्त होती है, ठीक है। इसके अलावा अदरक, अदरक एक तना है, आपको पता ही है, अदरक के बारे में बात हो चुकी है। काली मिर्च जो है वो एक फल है, ठीक है, काली मिर्च एक फल है, ठीक है, काली मिर्च जो होती है वो एक सरस फल है। और इसके अलावा कलौंजी, कलौंजी छोटे छोटे होते हैं ना ब्लैक कलर के, वो एक बीज है, ठीक है, एक बीज है। जीरा जो है एक फल है, जीरा क्या है, एक फल है। केसर, स्टिग्मा, स्टिग्मा याद है, स्टिग्मा, स्टिग्मा जो वो कह सकते हैं जो आप फल जो फूल होता है, जो फ्लावर होता है, उसका पार्ट होता है स्टिग्मा, ठीक है, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, तो वो स्टिग्मा होता है, यानी कि एक फल से, फूल से बनता है, यानी फ्लावर के फ्लावर का पार्ट होता है, ठीक है, फ्लावर का पार्ट होता है। इलायची जो है वो फली है, ठीक है, फल फली है और बीज है, फली और बीज है। और हींग जो है वो एक गोंद है, हींग क्या है, एक गोंद है, ठीक है, तो हींग क्या है, एक गोंद है। तो ये इस तरीके से अलग-अलग जो चीज़ें होती हैं हमारे मतलब आ, मसाले में यूज़ की जाती हैं, वो आ, वो क्या है, उनका मैंने यहाँ पर लिस्ट दे दी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब बात होती है पहला आदमी जिसने चांद पर अपना पैर रखा था, ठीक है, तो Leonov, Neil Armstrong, Michael Collins, James Van Allen, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें जो है वो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया बी, यानी कि नील आर्मस्ट्रांग। लेकिन पहली बार किसने किया था, ये बार बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने पहली बार किया, किसने दूसरी पहली बार किया, कौन सी जगह। तो मैंने पूरी लिस्ट आपके सामने में लेकर आया हूँ। और घबराइए मत, कोई भी कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन छूटेगा नहीं। पूरा हमारी कोशिश है, पूरा हमारा दम है कि आप लोगों को का एक भी क्वेश्चन, अगर 30 क्वेश्चन जनरल साइंस के आए तो 30 क्वेश्चन में मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन आप कर जाएं, जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए, कोई रोक ना पाए आपके सिलेक्शन को। ये मेरी दिल से पूरी दम से कोशिश है कि ऐसा कुछ मतलब कहीं से कोई गड़बड़ी ना हो, ठीक है। तो पूरी हम कोशिश कर रहे हैं, आप कोशिश कर रहे हैं, और जब हम दोनों मिलकर कोशिश कर रहे हैं तो सफलता आपके कदम चूमेगी। निश्चिंत रहिए, परेशान मत होइए, सफलता आपको मिलकर रहेगी, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। इतनी मेहनत कर रहे हैं तो भगवान भी तो देख रहा है, भगवान भी हमारे साथ इंसाफ करेगा ही करेगा। तो आप बिल्कुल भगवान पर यकीन रखिए, अपनी मेहनत पर यकीन रखिए, सफलता मिलेगी, ठीक है। तो ये देखिए पूरी लिस्ट मैं लेकर चला आया हूँ कि आपको याद रहे। तो जैसे फर्स्ट स्पेस में कौन सी चीज़, तो फर्स्ट एनिमल जो है स्पेस में कौन सा गया था, लाइका नाम की कुतिया गई थी 1957 में। डेट याद करने की जरूरत नहीं, बस ऐसे याद कर लो, ठीक है। फर्स्ट एनिमल इन स्पेस कौन के, लाइका नाम की कुतिया गई थी, डॉग था। फर्स्ट मैन जो है वो स्पेस में कौन गया था, यूरी गागरिन थे, ठीक है, यूरी गागरिन थे first man in space. First American in space, पहला अमेरिकन कौन सा स्पेस में गया था, एलन शेफर्ड गया था, ठीक है। फर्स्ट वुमेन इन स्पेस कौन गई थी, वेलेंटी, वेलेंटीना टेरेस्कोवा, वेलेंटीना टेरेस्कोवा नाम की फीमेल गई थी, फर्स्ट फीमेल जो है जो स्पेस में गई थी, अंतरिक्ष में गई थी। First man to walk in space, जिसने स्पेस वॉक की थी, कौन से ऐसे अंतरिक्ष यात्री थे जिन्होंने सबसे पहले स्पेस वॉक की थी, तो वो एलेक्सी लेनोव लियोनोव है, ठीक है, उन्होंने सबसे पहले स्पेस वॉक की थी। First man to land on moon, किसने चंद्रमा पर सबसे पहला कदम रखा था, नील आर्मस्ट्रांग ने रखा था, ठीक है। First US women in space, पहली अमेरिकन वुमेन कौन गई थी, क्योंकि यूएस और रशिया के बीच में हमेशा कंपटीशन होता है ना, तो ये वेलेंटीना टेरेस्कोवा जो है रशियन थी, तो कौन सी पहली विमेन अमेरिकन गई थी, तो सैली राइड गई थी, ठीक है, सैली राइड गई थी। First women to walk in space, space walk सबसे पहली फीमेल ने कौन सी किसने किया था, तो वो स्वेतलाना सवित्स्काया, ठीक है, स्वेतलाना सब सवित्स्काया ने किए था, सबसे पहली स्पेस वॉक की थी। फर्स्ट इंडियन इन स्पेस कौन गया था, राकेश शर्मा गए थे, ठीक है, राकेश शर्मा रशिया की मदद से गए थे, ठीक है। First Indian US women in space, ठीक है, इंडिया कल्पना चावला, यानी पहली भारतीय महिला जो थी, जो भारतीय ओरिजिन की महिला किसने स्पेस स्पेस में गई थी, तो कल्पना चावला गई थी। फर्स्ट स्पेस टूरिस्ट कौन थे, तो डेनिस टीटो, डेनिस टीटो जो है फर्स्ट स्पेस टूरिस्ट थे, जिन्होंने पैसे देकर वहां पे वहां पे घूमने गए थे, टहलने गए थे 2001 में, डेनिस टीटो थे। तो ये पूरा मैंने स्पेस में जो भी फर्स्ट रहा है उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन कर दिया, ठीक है, डिस्कशन कर दिया। इसके अलावा जो है कुछ और फर्स्ट मैं लेकर आप लोगों के सामने आया हूँ जो साइंस में कुछ पूछी जा सकता है, जैसे कि first Indian in space Rakesh Sharma आपको पता हो गया। फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा भारत में बना, तो फर्स्ट न्यूक्लियर जो रिएक्टर था वो अप्सरा था, ठीक है, कहाँ पर है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है। तो फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ पे मौजूद है, अप्सरा महाराष्ट्र में मौजूद है। फर्स्ट सैटेलाइट जो है इंडिया का कौन आ, कौन सा था भारत का, तो आर्यभट्टा। पहला जो उपग्रह भारत का था वो कौन सा था, आर्यभट्टा था। First successful indigenous launch vehicle, यानी भारत में जो प्रक्षेपण यान था, यानी जिस यानी वो रॉकेट जिससे कि हम सैटेलाइट को लॉन्च कर सकते हैं, पहला रॉकेट कौन सा था, ठीक है, रॉकेट था, कौन सा था, तो एस एल वी थ्री था, स्पे, स्पेस लॉन्च व्हीकल थ्री, ठीक है, स्पेस लॉन्च व्हीकल थ्री, ठीक है। तो ये या सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल कह सकते हो, स्पेस लॉन्च व्हीकल या सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल दोनों कह सकते हो, उपग्रह उपग्रह प्रक्षेपण यान थ्री, ठीक है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थ्री था। ये पहला भारत का रॉकेट था जिसे लॉन्च किया गया था। First computer develop in India, ठीक है, first computer develop in India TIFRAC, ठीक है, टिफरैक, ठीक है। इसके अलावा जो है first moon mission of India, पहला मून मिशन भारत का कौन सा था, चंद्रयान मिशन था, ठीक है, 2008-9 में इसे भेजा गया था, ठीक है, जो चंद्रमा पर भेजा गया था। First nuclear plant in India, ठीक है, न्यूक्लियर प्लांट जो भारत का जो है परमाणु परमाणु जो है रिएक्टर कौन सा था, रिएक्टर याद रखिएगा, रिएक्टर और प्लांट में अलग अलग चीज है। पहला रिएक्टर अप्सरा था, पहला न्यूक्लियर प्लांट यानी कि जो जो परमाणु जो स्थल प्लांट न्यूक्लियर परमाणु प्लांट बनाया गया था वो था तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट, जिसमें से हमने बिजली पैदा करना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है, तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट हो गया। फर्स्ट सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्ट हमने कब किया था, ठीक है, ऑपरेशन स्माइलिंग नाम था इसका, यानी सबसे पहला जो परमाणु परीक्षण किया था ऑपरेशन स्माइलिंग था, smiling Buddha, sorry operation smiling Buddha था, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को हमने किया था, ठीक है, उन्नीस सौ चौहत्तर किया था। एक और चीज नोट कर लीजिएगा, पहला इंटरप्लेनेटरी, ठीक है, इंटरप्लेनेटरी इंटरप्लेनेटरी मिशन यानी कि दो दो ग्रहों के बीच में, यानी अंतर्ग्रही मिशन, दो अंतर मतलब भारत का पहला अंतर्ग्रही मिशन यानी एक ग्रह से दूसरे ग्रह में जाने वाला। तो प्लेनेट ये हमारा अर्थ है, ठीक है, और हम हम पहुंचे थे मार्स में, ठीक है, यानी कि मंगल पर पहुंचे थे। तो हमारा जो मंगलयान है ना, मंगलयान, ठीक है, मंगलयान जो था वो पहला भारत का अंतर्ग्रही मिशन था। अब आप कहेंगे सर चंद्रयान वन, नहीं, चंद्रयान वन अंतर्ग्रही मिशन नहीं है, चंद्रयान चंद्रमा तो हमारे ही ऑर्बिट का, हमारा ही सैटेलाइट है, हमसे हमारा वो दूसरा ग्रह नहीं है, वो तो उपग्रह है, पृथ्वी का उपग्रह है, तो वो उपग्रह पर गया था। नहीं, चंद्रयान वन कहाँ गया था, चंद्रमा पर गया था, और चंद्रमा हमारा उपग्रह है, कोई ग्रह नहीं है। तो दूसरा ग्रह पर अगर कोई यान भारत का भेजा गया था पहला, तो वो कौन है, मंगलयान, ठीक है, या मार्स ऑर्बिटर मिशन इसे कहते हैं, मार्स ऑर्बिटर मिशन।
तो मार्स ऑर्बिटर मिशन, ये बात याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो पहला भारत पर पहला अंतर्ग्रही या इंटरप्लेनेटरी मिशन, ठीक है, कौन सा था? मार्स मिशन था, मंगलयान था, ठीक है। कब भेजा गया था? ये भेजा गया था फिफ्थ नवंबर 2013 को भेजा गया था। कब वहां पे पहुंचा था? 24 सितंबर 2014 को पहुंचा था, ठीक है। पहला अंतर्ग्रही मिशन था, कहां पर? अर्थ से मार्स पर भेजा भेजा गया था, ठीक है, मंगलयान मिशन। अब हम फ्यूचर में जाने वाले हैं वीनस पर, ठीक है, वीनस पर यानी शुक्र पर हम लोग जाने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो first space shuttle launch in India, Bharat में देखो एक होता है लॉन्च व्हीकल यानी प्रक्षेपण यान, और एक होता है शटल यानी कि लॉन्च व्हीकल। जब रॉकेट हम भेजते हैं तो रॉकेट जो है जाता है हमारी पृथ्वी की ऑर्बिट में, कक्षा में जाता है, वहीं नष्ट हो जाता है। लेकिन हम पहला ऐसा यान भेजा भेजा है हमने अभी हाल फिलहाल में, जो गया है और फिर वापस भी धरती पर आ गया है, गया है और वापस भी धरती पर आ गया है, तो इसे हम लोग स्पेस शटल कहते हैं, ठीक है, जिसे हम बार बार उपयोग में ला सकते हैं। पुनः प्रयोज्य प्रक्षेपण यान यानी कि रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल, पुनः प्रयोज्य प्रक्षेपण यान जो है वो हम बना रहे हैं। अभी हमने इसका पहला टेस्ट कब किया था? जिसका नाम था R L V T D, reusable launch vehicle technology demonstration, reusable launch vehicle technology demonstration यानी कि पुनः प्रयोज्य प्रक्षेपण यान का अभी हमने टेस्ट किया था, ठीक है, टेस्ट किया था 2016 में। अभी हमारे पास ये है नहीं, अभी हमने इसको टेस्ट सिर्फ किया है, ठीक है। तो reusable launch vehicle technology demonstration, ठीक है, तो ये सारी चीजें हो गई। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से उत्पन्न होती है, यानी जब पेट्रोल और डीजल फ्यूल जब जलता है और उसको इनकम्प्लीट कंबशन होता है, इनकम्प्लीट कंबशन का मतलब कि अधूरा जलना, ठीक है, यानी पूरी तरीके से ऑक्सीजन की सप्लाई ना हो। देखो अगर ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो सफिशिएंट अमाउंट में हो रही है तो इसका मतलब जो भी चीज़ हम जलाएंगे कंप्लीट जल जाएगी, क्योंकि कोई भी चीज़ जलाने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, तो कंप्लीट जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, पूरी ऑक्सीजन। लेकिन वही ऑक्सीजन की सप्लाई थोड़ा धीमे कर दिया जाए, ऑक्सीजन की सप्लाई थोड़ा धीमे कर दिया जाए, तो ऐसी कंडीशन में ऐसी कंडीशन में पूरे तरीके से कंप्लीट कंबशन नहीं हो पाता है, कंप्लीट कंबशन नहीं हो पाता है, पूरे पूर्ण दहन नहीं हो पाता है। तो जब पूर्ण दहन नहीं होता है, ऑक्सीजन की सप्लाई कम होती है, और जब पूर्ण दहन या कंप्लीट कंबशन नहीं होता है तो क्या होता है, तो याद रखिएगा क्या कौन सी गैस निकलती है, तो ये इसमें जो गैस निकलती है वो निकलती है कार्बन मोनोऑक्साइड। कौन सी? Carbon monoxide. तो पेट्रोल और डीजल के अधूरे जलने से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है, ठीक है। तो it is a fuel allowed to burn in a limited supply of oxygen, it will form carbon as soot और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। कौन सी गैस? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है लार्ज अमाउंट में। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड जो निकलती है लेकिन वो स्मॉल अमाउंट में निकलती है, ठीक है। लेकिन मेन कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड निकलती, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है और इसके अलावा वाटर वेपर भी निकलती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो मेन गैस निकलती है वो कौन सी निकलती है, कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। अगर इनकम्प्लीट कंबस्शन होता है यानी संपूर्ण दहन, पूर्ण दहन नहीं होता, कम ऑक्सीजन में जब चीज़ें जलती हैं, तो, मतलब ये पेट्रोल डीजल जलते हैं, तो मेन गैस कौन सी निकलती है, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं सर रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को, यानी कि जो आपके रेत होती है और नेफ्थलीन होती है उसके मिश्रण को किसके द्वारा अलग किया जाता है। इस तरीके के क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किस तरीके से अलग किया जाता है। नेफ्थलीन की जो बॉल्स होती हैं जो इवेपोरेट क्या कहते हैं वेपराइज हो जाती हैं, और रेत जो है उसको अलग करने के लिए किस मेथड का उपयोग करते हैं, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन, ठीक है। ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन यानी उसको रख देते हैं और उसमें एक मटीरियल यानी नेफ्थलीन की बॉल जो है वो सब्लिमेशन हो जाता है उसका, ठीक है, सब्लिमेट कर जाती है, वो सीधे जो है लिक्विड में नहीं चेंज होकर जो भी सॉलिड है फिर सीधे गैसियस फॉर्म में बदल जाती है, ठीक है। तो उसे ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन के मेथड के नाम से जानते हैं। तो मैंने पूरी लिस्ट आप लोगों के लिए लेते आया हूँ जिससे आप समझ लें कि कौन कौन सी जगहों पर क्या क्या, कौन सी चीज़ को किस तरीके से सेपरेट करते हैं, अलग करते हैं। तो क्रोमेटोग्राफी यानी क्रोमेटोग्राफी जो होती है ये तकनीक होती है, इसमें या क्रोमेटोग्राफी टेक्निक होती है, इसमें क्या होता है कि कोई कंपाउंड एक सोल्यूशन के अंदर है, एक सोल्यूशन है, ठीक है, तो उसके अंदर कोई कंपाउंड मौजूद है विथ सेम प्रॉपर्टी। अगर दो सेम प्रॉपर्टीज हैं, सेम प्रॉपर्टी यानी कि अगर सेम प्रॉपर्टी के दो कंपाउंड मौजूद हैं और वो सोल्यूशन में मौजूद हैं, ठीक है, यानी कि एक जली जली विलयन में मौजूद है, तो जब जली विलयन के अंदर, ठीक है, सेम प्रॉपर्टी वाले, सेम प्रॉपर्टी वाले, सेम लक्षण वाले जो कंपाउंड्स अगर मौजूद हैं एक विलयन में, एक सोल्यूशन में, तो उसको दोनों को सेपरेट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, क्रोमेटोग्राफी तकनीक का यूज करते हैं, क्रोमेटोग्राफी तकनीक का उपयोग करते हैं। इसके बाद फिल्टरेशन यानी फिल्टरेशन यानी फिल्टर जो किया जाता है ना, तो फिल्टरेशन मेथड कहाँ पर यूज करते हैं, सॉलिड्स और group of solids and liquids in a mixture, ठीक है। तो, तो सॉलिड को यानी ठोस पदार्थों को या ठोस पदार्थों के पूरे आ, मतलब कई ठोस पदार्थों और वो एंड मतलब और लिक्विड यानी खूब ठोस पदार्थ या तरल पदार्थ जब ये आपस में मिक्स होते हैं तो उनको आ, उनको जो है अलग करने के लिए हम फिल्टरेशन मेथड का यूज़ करते हैं, ठीक है, फिल्टरेशन मेथड का यूज़ करते हैं। तो फिल्टरेशन में फिल्टर किया जाता है ना, देखा होगा आप लोगों ने कि आपने कोई भी पानी ठोस चीज़ जो है वो पानी में घुली हुई हो, मतलब घुली ना हो, मतलब उसके अंदर वो मिश्रण बना हुआ हो, तो अब आप करने के लिए क्या करते हैं कि उसको किसी फिर चीज़ से फिल्टर करते हैं तो ठोस चीज़ जो है वो ऊपर रह जाती है और जो लिक्विड होता है वो सेपरेट हो जाता है। तो ठोस और ठोस और साथ ही साथ तरल को अलग करने के लिए हम फिल्टरेशन मेथड का उपयोग करते हैं। इसके अलावा इवेपोरेशन, इसे वाष्पीकरण की प्रक्रिया कहते हैं। क्या बोलते हैं, इवेपोरेशन या वाष्पीकरण की प्रक्रिया। तो इवेपोरेशन इसमें क्या है कि जब किसी भी आ, कोई भी सोल्यूशन होता है जिसमें ठोस जो होता है वो ठोस और जल का जल का यानी कि सॉलिड और लिक्विड आपस में मिक्स होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, सॉलिड को जब गर्म करते हैं, उस सॉरी उस मिश्रण को जब गर्म करते हैं तो वाटर उसमें का इवेपरेट हो जाता है और सॉलिड जो है वो इवेपरेट नहीं होता है, वो बचा रह जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर हम इवेपोरेशन मेथड यानी वाष्पीकरण प्रक्रिया का उपयोग करते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए नमक से घुला हुआ पानी है तो उसमें से अगर हम इवेपरेट करेंगे तो पानी इवेपरेट हो जाएगा, नमक बचेगा। तो ये सारी चीज़ें होती है इवेपोरेशन। क्रिस्टलाइजेशन या क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया, ठीक है। तो क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया जो होती है उसमें dissolve solid in a solution, कोई अगर जो सोल्यूशन है, ठीक है, कोई विलयन है तो उस विलयन में जब सॉलिड डिसॉल्व होता है, सॉलिड पूरी तरीके से मिक्स होता है, ठीक है, डिसॉल्व होता है, उसी में घुला हुआ होता है, कोई ठोस घुला होता है एक सोल्यूशन के अंदर, तो उसको अलग करने के लिए क्रिस्टलाइजेशन तकनीक या क्रिस्टलीकरण तकनीक का उपयोग करते हैं। सिंपल डिस्टिलेशन, सिंपल डिस्टिलेशन सरल आसवन विधि, तो सरल आसवन विधि में विधि में लिक्विड्स इन ए सोल्यूशन, एक जो विलयन है उसमें से तरल को अलग करने के लिए, एक तरल को दूसरे तरल से अलग करने के लिए सिंपल डिस्टिलेशन मेथड का उपयोग करते हैं या सरल आसवन विधि का उपयोग करते हैं। क्या करते हैं, जब एक सोल्यूशन एक विलयन होता है उसमें से दो, मान लो दो विलयन है तो उसमें से एक, एक दो जो तरल पदार्थ हैं उनका विलयन है, तो एक तरल पदार्थ को अलग करने के लिए सिंपल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, इसे हिंदी में बोलते हैं आंशिक आसवन। तो ये आंशिक आसवन की जो प्रक्रिया होती है उसमें जो है mixture of miscible dissolve liquid, ठीक है, एक दूसरे में डिसॉल्व जो लिक्विड होते हैं यानी एक दूसरे में घुले हुए जो एक विलयन के अंदर दो घुले हुए जो तरल होते हैं तो उनको अलग करने के लिए हम क्या करते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन आंशिक आसवन विधि का उपयोग करते हैं। सेपरेटिंग फनल यानी कि उसे विभाजक कीप कहते हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं, अनडिजॉल्व लिक्विड यानी कि कोई भी जो लिक्विड्स हैं वो आपस में डिसॉल्व नहीं है, ठीक है, डिसॉल्व नहीं है यानी कि घुले हुए नहीं है, एक दूसरे दो लिक्विड हैं, ठीक है, तरल हैं लेकिन वो एक दूसरे में घुले नहीं है, तो उनको अलग करने के लिए हम सेपरेटिंग फनल का उपयोग करते हैं। सब्लिमेशन, सब्लिमेशन जो प्रक्रिया है वही सब्लिमेशन प्रक्रिया हम लोगों ने देखा था, उसका एग्जाम्पल भी देखा था, ये ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया। तो उस ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया में क्या होता है कि एक सबलाइम सब्सटेंस होता है जो कि सबलाइम सब्सटेंस होता है जो सीधे जो है वो सॉलिड सॉलिड से सीधे इवेपोरेट होकर गैसियस स्टेट में बदल जाता है। तो ऐसे ऐसे मटेरियल को अलग करने के लिए हम लोग सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन का उपयोग करते हैं। मैग्नेटिक अट्रैक्शन, मैग्नेटिक अट्रैक्शन का मतलब चुंबकत्व की की मदद से चीज़ों को अट्रैक्ट किया जाए, चुंबक की मदद से अट्रैक्ट किया जाए। तो magnetic substance from non magnetic substance, मान लीजिए कि लकड़ी है, लकड़ी है, लोहा है, ये सब जो है वो मिक्स कहीं पर पड़ा हुआ है, तो उसमें से लोहे वाली चीज़ को हम मैग्नेट के ज़रिए क्या करते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं और मैग्नेट के ज़रिए उस लोहे वाली चीज़ को अलग कर दे, अट्रैक्ट करके उसको चिपका कर अलग कर देते हैं। तो ये मैग्नेटिक अट्रैक्शन कहलाता है। तो इसमें इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, उपयोग किया जाता है। तो ये सारा मेथड है। फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा क्या है, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को उस क्लास में भी बहुत डिटेल में बताया था कि जो मतलब हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यानी विद्युत चुंबकीय जो स्पेक्ट्रम होता है उसकी अलग-अलग तरंग दैर्ध्य होती है, ठीक है, और अलग-अलग तरंग दैर्ध्य होती है और साथ ही साथ अलग-अलग जो है वो, अ, उसकी आवृत्ति होती है यानी फ्रिक्वेंसी होती है। तो हमेशा याद रखिएगा, अ, कि जैसे कि आपका ये तरंग दैर्ध्य, तो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, सबसे ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी होती है मैक्सिमम क्या होती है, गामा की होती है। और सबसे कम जो वेवलेंथ होती है, जो वेवलेंथ होती है वो सबसे कम अगर वेवलेंथ होती है, मिनिमम वेवलेंथ होती है, तो वो किसकी होती है, गामा रेस की। ये उल्टा होता है ना, frequency is inversely proportional to, frequency is inversely proportional to wavelength, यानी कि आवृत्ति जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होती है किसकी, आपके तरंग दैर्ध्य की व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो मतलब मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी गामा रेस की, तो मिनिमम वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य जो है गा, गामा रेस की होगी। ऐसे ही फिर वे बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पर जब रेडियो वेव्स के पास पहुंचेगा तो रेडियो वेव्स में ये इसकी, इसकी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होगी और इसकी सबसे कम फ्रीक्वेंसी होगी। तो यहाँ पर हम तो इसमें पूरी लिस्ट दे रखी है, जैसे रेडियो की अगर एंगस्ट्रॉम में क्योंकि पूछा है तो एंगस्ट्रॉम में अगर हम लोग बात करेंगे तो एंगस्ट्रॉम में जो है वो दस की घात नौ, टेन पावर नाइन जो है वो इसका एंगस्ट्रॉम होता है, रेडियो का वेवलेंथ होता है, ठीक है। और फिर उसके बाद इसकी माइक्रोवेव की देखेंगे तो टेन की पावर नाइन से टेन की पावर सिक्स की होती है। इंफ्रारेड की देखेंगे टेन की पावर सिक्स से सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉम होती है, ठीक है, एंगस्ट्रॉम होती है। इसी तरह से विजिबल का आपसे पूछा गया है तो ये लगभग सात हज़ार से चार हज़ार एंगस्ट्रॉम के करीब होती है। ये कोई फिक्स नहीं होती, मतलब अलग अलग बुक्स में अलग अलग जगहों पर अलग अलग लिखा होता है, लेकिन इसी के अराउंड अगर कोई रेंज आपसे पूछेगा तो यही आंसर होगा। इसी वजह से इसका आंसर जो है वो कितना है, इसका आंसर जब लगभग तीन हज़ार नौ सौ एंगस्ट्रॉम से सात हज़ार छः सौ एंगस्ट्रॉम ही इसका आंसर होगा। बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं इसका मापा जा सकता, अलग अलग कंडीशंस होती हैं, अलग अलग कंडीशन में अलग अलग जो है वो तरंग दैर्ध्य होती है, तो एक फिक्स नहीं होता है, तो अलग अलग कंडीशन में अलग अलग तरंग दैर्ध्य हो सकती है, लेकिन अराउंड में इसी के आसपास होगी, तो इसलिए इसका आंसर ये होगा, ठीक है, आंसर यही होगा क्योंकि सात हज़ार से चार हज़ार एंगस्ट्रॉम इसमें लिखा हुआ है तो उसी के अराउंड में होगा, ठीक है। तो अलग अलग बुक भी अलग अलग देखती हैं और अलग अलग कंडीशन पर भी डिपेंड करता है, तो इसी के अराउंड होगा, इसलिए आंसर वो होगा। तो विजिबल रे का एंगस्ट्रॉम, इसके अलावा अल्ट्रावायलेट का चार हज़ार से दस एंगस्ट्रॉम होता है, एक्स रेस का दस से जीरो दशमलव एक एंगस्ट्रॉम होता है, गामा रेस का जीरो पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम के करीब होता है वेवलेंथ, ठीक है। तो ये पूरी लिस्ट दे दी। फ्रीक्वेंसी आपको पहले पिछले वन शॉट वीडियो में भी बताई थी, यहाँ पर भी लिखी हुई है, ठीक है। अगर आपको नोट्स मिलेगा तो नोट्स में आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। फिर एक ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहते हैं, क्या गैस कहते हैं, तो वो ऊर्ध्वपातन मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक है। बहुत इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैंने सारा बता दिया।
अब बात आती है, एक पंखा गर्मी के मौसम में आराम की अनुभूति पैदा करता है क्योंकि पंखा ठंडी हवा की आपूर्ति करता है, हमारा शरीर हवा में अधिक गर्मी विकिरण करता है, हवा की चालकता बढ़ जाती है, हमारा पसीना तेजी से वाष्पित हो जाए, तो आंसर यही होगा, ठीक है। ऐसा वाष्पीकरण की प्रक्रिया होती है, इवेपोरेशन की प्रक्रिया होती है। तो इवेपोरेशन, तो जब हम लोग क्या होता है ना कि जब हम लोगों के, के पसीना निकलता है तो पसीना निकलता है तो हवा जब चलेगी, ठीक है, हवा चलती है तो ये इवेपोरेटेड जो वाटर होता है, यानी कि जो पानी हमारे शरीर में निकला हुआ होता है, पसीना निकला हुआ होता है, ये हवा के संपर्क में आता है तो ये क्या होता है, इवेपोरेट होता है, वाष्पीकृत होता है। और जब ये वाष्पीकृत होता है तो यहाँ के टेम्परेचर को, यानी कि यहाँ की जो हीट होती है उसको अपने साथ इवेपोरेट कर ले, मतलब अपने साथ लेकर चला जाता है। मतलब यहाँ की हीट, जब यहाँ से पानी जो है इवेपोरेट होगा तो यहाँ की हीट को एब्जॉर्ब करके वो इवेपोरे-, इवेपोरेट होगा, तो ये जगह क्या हो जाती है, क्योंकि यहाँ की हीट निकल गई तो ये जगह ठंडी हो जाती है, इसीलिए हमें ठंड महसूस होती है। जब पंखा चलता है, पसीने से हम भीगे रहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हमें ठंड महसूस होती है क्योंकि हमारी बॉडी का वाटर इवेपोरेट होता है और जिससे कि हमारी हीट उसके साथ मूव करती है, ठीक है, तो इसलिए वो जगह ठंडी हो जाती है और हम ठंडा महसूस करते हैं। इसी तरीके का एप्लीकेशन याद रखिएगा, जो आगे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रखिएगा जो चीज़ें ठंडी होती हैं इस, इस तरीके से इवेपोरेशन की वजह से, तो जैसे एक आपने देखा होगा सुराही होती है या वो, वो होता है घड़ा होता है, तो सुराही और घड़े में, ठीक है, सुराही और घड़े में जो पानी ठंडा हो जाता है वो भी इवेपोरेशन की वजह से होता है, ठीक है, इवेपोरेशन की वजह से ही वो ठंडा हो जाता है। इसके अलावा जो है हवा में जो कपड़े, ठीक है, हवा में जो कपड़े होते हैं, ठीक है, कपड़े सूख जाते हैं, वो भी इवेपोरेशन की वजह से ऐसा पॉसिबल होता है, ठीक है। हवा में जो कपड़े सूखते हैं, सूखना जो होता है वो भी इवेपोरेशन की वजह से होता है। इसके अलावा जो है वो गर्मी के दिनों में कूलर, गर्मी में कूलर जो है वो जो ठंडा करता है वो भी इवेपोरेशन उसमें इन्वॉल्व होता है, यानी कि उसमें भी इवेपोरेशन, यानी इसी यही कारण होता है वाष्पीकरण जो की प्रक्रिया होती है, इसी वजह से कूलर जो है, कूलर में पानी हम डालते जाते हैं, उसमें इवेपोरेशन होता जाता है, पानी गिरता रहता है, उसका इवेपोरेशन होता रहता है, जिससे उसकी घास जो है वो ठंडी हो जाती है और जिससे कि हम वो पूरा ठंड ठंडा जो ठंडा जो वो ठंडापन जो है वो पंखे के ज़रिए कमरे के अंदर आता है और हमें ठंडा महसूस होता है। इसी वजह से कूलर को अगर घर से बाहर रखते हैं जहाँ पे इवेपोरेशन बढ़िया रहता है, मतलब उसका पूरा जो ढांचा होता है उसे बाहर रखते हैं और वो कमरे के अंदर हवा फेंकता है, तो ऐसी कंडीशन में इवेपोरेशन क्योंकि बाहर ज़्यादा अच्छी तरीके से होता है, इसलिए हमें कूलर में कूलर में आ, कूलर जो है वो आ, मतलब बढ़िया ठंडा ठंडा ज़्यादा ठंडा महसूस कराता है। जिस कूलर का बॉडी जो होती है वो शरीर उसके कमरे के बाहर होती है, खुले में होती है, तो उस वो हमें ज़्यादा ठंडा महसूस कराता है देन कि अगर कमरे में आप रख लेंगे कूलर तो वो उतना ठंडा नहीं महसूस कराएगा। क्यों? क्योंकि इवेपोरेशन कमरे के अंदर कम होगा, हवा कम उसको टच करेगी तो इवेपोरेशन कम होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, तो गर्मी में कूलर, ठीक है, हवा में कपड़े का सूखना, सुराही का पानी या घड़े का पानी ठंडा होना, इस सब चीज़ों के लिए इवेपोरेशन जो है वो जिम्मेदार होता है, ठीक है। यानी कि वाष्पीकरण की जो प्रक्रिया होती है वो जिम्मेदार होती है। फिर उसके बाद बात करते हैं हाइड्रोजन बम किसके सिद्धांत पर आधारित है। नियंत्रित संलयन प्रक्रिया, अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया, नियंत्रित विखंडन प्रतिक्रिया, अनियंत्रित विखंडन प्रक्रिया। तो याद रखिएगा जो हाइड्रोजन बम होते हैं, हाइड्रोजन बम दो तरीके के बम होते हैं ना, यूरेनियम यूरेनियम वाला होता है, यूरेनियम जिसमें बानवे, यूरेनियम 235 को हम तोड़ते हैं, तो जब इसे तोड़ते हैं तो न्यूट्रॉन की इस पर बमबारी करते हैं तो ये टूटता है और खूब सारी एनर्जी प्रोड्यूस करता है। इसके ब्रेक होने से खूब सारी ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये विखंडन है, ठीक है, ये विखंडन है। तो विखंडन यानी कि ये विखंडन की प्रक्रिया है, ठीक है, विखंडन की प्रक्रिया। तो जो परमाणु, जो एटम बम होते हैं यानी परमाणु बम होते हैं, तो वो परमाणु बम जो होते हैं वो इसी एटम बम जो होता है ये विखंडन प्रक्रिया से होता है। लेकिन जो जो हमारा हाइड्रोजन बम होता है उसमें क्या होता है, हाइड्रोजन जो है कि दो दो जो है समस्थानिक आपस में जब फ्यूज़ करते हैं, आपस में जब जुड़ते हैं, जब संलयन होता है, इनका दोनों का क्या होता है, संलयन प्रक्रिया होती है, तब ये जब दोनों आइसोटोप आपस में फ्यूज़ करते हैं तो ये हीलियम में बदल जाते हैं और उसके बाद एक न्यूट्रॉन निकलता है और खूब ह्यूज अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है, खूब सारी ऊर्जा निकलती है। तो जो संलयन वाला बम होता है यानी हाइड्रोजन बम होता है वो संलयन प्रक्रिया का परिणाम है। क्या, किस प्रक्रिया का परिणाम है? संलयन प्रक्रिया का परिणाम है और अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया का परिणाम है। मतलब एक बार ये ये रिएक्शन स्टार्ट करा दी जाती है, यानी हाइड्रोजन हाइड्रोजन आपस में जुड़कर हीलियम में बदल कर ऊर्जा उत्पादन करना स्टार्ट कर देते हैं, तो आ, ये तब तक नहीं रुकती है जब तक कि सारा का सारा फ्यूल, सारा का सारा ईंधन रुक ना जाए, कोई इसको बीच में नहीं रोक सकता, ठीक है, बीच में नहीं रोक सकता। तो ये जितना ज़्यादा से ज़्यादा ये टूट, मतलब जो ईंधन है वो ईंधन है वो ऊर्जा में बदलेगा, उतना ज़्यादा वो विस्फोट होगा, उतना ज़्यादा जो है वो ऊर्जा निकलेगी और उतने ही ज़्यादा लोगों को ये मारेगा, ठीक है। तो हमारा जो बम होता है उसका क्या एम होता है, यही होता है ना कि ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन का नुकसान पहुंचाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन की जान ली जाए। तो उस दुश्मन की जान लेने के लिए यानी दुश्मन को नुकसान पहुंचाने के लिए हम हाइड्रोजन बम का जब उपयोग करेंगे तो वो अनियंत्रित रूप से अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया का परिणाम होगा। यानी एक बार हमने इस हाइड्रोजन बम का विस्फोट स्टार्ट कर दिया तो फिर हम इसे रोकेंगे नहीं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा ये हाइड्रोजन हीलियम में बदलेगा, जितना ज़्यादा एनर्जी निकलेगी, जितना उस उसकी चपेट में जितने लोग आए वो मारे जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन का नुकसान हो, तो हम इसको नियंत्रित नहीं करते हैं, अनियंत्रित रूप से हम होने देते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा कि ये जो हाइड्रोजन बम होता है अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया का परिणाम होता है, अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया का परिणाम होता है। तो इसका बी आंसर सही है। नियंत्रित संलयन प्रक्रिया का से हम क्या कर रहे हैं आजकल, ऊर्जा उत्पन्न कर रहे हैं। I T E R project है, international thermonuclear experimental reactor, international, याद रखिएगा एक जानकारी और दे दे रहा हूं, इंटरनेशनल थर्मो।
न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर, ठीक है, ये हम लोग बना रहे हैं फ्रांस में, ठीक है, कहाँ पे बना रहे हैं, फ्रांस में बना रहे हैं, ठीक है, और इसमें फ्रांस में बना रहे हैं और ये इसमें अमेरिका, जापान, रशिया, यूरोपीय यूनियन, साउथ कोरिया, इसके अलावा चाइना, इंडिया, इतने देश शामिल होकर, इतने देश शामिल होकर फ्रांस में एक रिएक्टर बना रहे हैं जिसमें हम हम नियंत्रित संलयन अभिक्रिया का उपयोग करेंगे। तो इसमें क्या होगा, नियंत्रित संलयन अभिक्रिया का उपयोग किया जाएगा, यानी कि नियंत्रित संलयन अभिक्रिया का उपयोग किया जाएगा और इससे हम क्या करेंगे, विद्युत उत्पादन उत्पादन करने का काम करेंगे, इससे हम ऊर्जा उत्पादन करने का काम करेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए यानी विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए हम एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर। ये रिएक्टर कहाँ बनाया जा रहा है, फ्रांस में, यूएस, जापान, रशिया, यूरोपीय यूनियन, साउथ कोरिया, चाइना, इंडिया मिलकर इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं और बहुत जल्दी जो है वो बहुत, मतलब बहुत जल्दी का मतलब कुछ सालों के अंदर हम अगर इसमें कामयाब हो गए तो हम इस नियंत्रित संलयन प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है, नियंत्रित रूप से संलयन प्रक्रिया के द्वारा हम विद्युत उत्पादन करना यानी कि ऊर्जा उत्पादन करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। लेकिन परमा जो हाइड्रोजन बम है उसमें आप अनियंत्रित रूप से जो है वो संलयन अभिक्रिया करते हैं, ठीक है। अब आगे बात करते हैं हम लोग वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैसें कौन सी हैं। तो वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैसें ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन है। अब इसमें मैंने आप लोगों को और जानकारी के लिए कर दिया कि कुछ गैसें और उनका उपयोग भी मैंने यहाँ पर बता दे रहा हूँ जो कि आपसे पूछी जा सकती हैं। जैसे ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन का उपयोग मेडिकल यूज़ के लिए आपको पता ही है, कोरोना में आपने देखा ही था, मेडिकल यूज़ के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ वेल्डिंग, वेल्डिंग समझते हैं ना कि दो धातुओं को आपस में जोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है इस प्रक्रिया का, तो वेल्डिंग में भी इसका यूज़ किया जाता है। नाइट्रोजन जो होती है वो फायर सप्रेशन यानी कि आग को बुझाने के अंदर और के लिए, और प्रोवाइड्स एन इनर्ट एटमॉस्फेयर, और एक इनर्ट एटमॉस्फेयर देने के लिए यानी कि अक्रिय अक्रियाशील जो है वातावरण देने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। हीलियम जो है वो बैलून्स में इसका यूज़ किया जाता है, जो गुब्बारे होते हैं उनमें यूज़ किया जाता है, और साथ ही साथ जो है मेडिकल इक्विपमेंट में भी इनका यूज़ किया जाता है, यानी कि हमारे दवा उसमें मेडिकल में चिकित्सा में भी इसका उपयोग किया जाता है। ऑर्गन जो है वो वेल्डिंग में भी यूज़ की जाती है, वेल्डिंग में यूज़ की जाती है, और प्रोवाइड्स एन इनर्ट एटमॉस्फेयर और अक्रिय एटमॉस्फेयर ये जो देती है। कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग क्या होता है, कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स, जो सॉफ्ट ड्रिंक्स बनती हैं ना, जो आप पेप्सी कोला पीते हैं तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एसिटिलीन गैस, एसिटिलीन गैस जो है वो वेल्डिंग में उपयोग में आती है, ठीक है, वेल्डिंग आप जान ही रहे हैं। प्रोपेन गैस जो होती है वो हीट गैस ग्रिल्स में यूज़ होती है, यानी कि फ्यूल की तरह से यूज़ होती है, ठीक है, फ्यूल यानी कि ईंधन की तरह उपयोग की हो जाती है। ब्यूटेन गैस जो होती है ये भी ईंधन की तरह से लाइटर्स और टॉर्च में ये जो है ईंधन की तरह उपयोग होती है। नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, ये जो है वो एनेस्थीसिया के लिए इसका उपयोग किया जाता है, यानी कि बेहोश करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, किसी भी ऑपरेशन वगैरह में इसको बेहोश करने के लिए यूज़ किया जाता है। फ्रियॉन गैस जो होती है, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसका उपयोग जो है वो coolant coolant of a for air conditioner यानी एसी में यूज़ किया जाता है, रेफ्रिजरेटर में यूज़ किया जाता है, फ्रीजर में इसका उपयोग किया जाता है। तो मैंने पूरी लिस्ट जो इंपॉर्टेंट थी वो आपको दे दी, मतलब कहीं से मैं सोच रहा हूँ कि कहीं से छूटे नहीं, आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आपको फ़ायदा हो सके, इसलिए पूरी लिस्ट लेकर आया हूँ, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट क्या हैं, तो इसका आंसर है सल्फोनेट है, ठीक है। तो डिटर्जेंट क्या है, केमिकली यानी रासायनिक रूप से क्या है, ये अमोनियम, अमोनियम और एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट है। क्या है, अमोनियम और एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट सॉल्ट्स हैं ये, ठीक है। और ये of a long chain of carboxylic acid, और लंबी चेन कार्बोक्सिलिक एसिड की लंबी चेन इसमें पाई जाती है कार्बोक्सिलिक एसिड की, ठीक है। तो ये डिटर्जेंट क्या है, अमोनियम और एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट लवण हैं, यानी कि सॉल्ट्स हैं, ये लवण हैं, ठीक है, लवण या सॉल्ट्स हैं, ठीक है, कार्बोक्स और long chain of carboxylic acid. इसके अलावा जो सोप होते हैं, जो साबुन होता है, ठीक है, वो क्या है, वो सोडियम सॉल्ट और पोटेशियम सॉल्ट है, यानी कि ये सोडियम लवण है या पोटेशियम लवण है, ठीक है, और किससे बनता है, फैटी एसिड से, ठीक है, फैटी एसिड यानी वसी अम्ल से बनता है। तो ये, ये क्या है, सोडियम और पोटेशियम लवण है जो कि किसके साथ कंबाइन करता है, जुड़ता है, फैटी एसिड यानी कि वसी अम्ल के साथ ये जुड़ता है, ठीक है, और वसी अम्ल के साथ ये जुड़ता है। जैसे कि एग्जांपल हो गया सोडियम स्टीरेट, ठीक है, ये साबुन बनाता है। सोडियम ओलिएट, ये भी साबुन बनाता है। सोडियम पाल्मिटेट, ये भी, ये भी जो है वो साबुन बनाता है, ठीक है, साबुन बनाता है। तो सोप जो है वो सोप जो है वो वसा और तेल को कंटेन करते हैं, वसा और तेल को कंटेन करते हैं। तो हम लोगों ने डिटर्जेंट क्या देखा, डिटर्जेंट जो है वो अमोनियम और एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट सॉल्ट हैं, ठीक है, जबकि जो है वो सोप क्या है, सोडियम और पोटेशियम जो है वो सॉल्ट है विथ फैटी एसिड, ठीक है, फैटी एसिड की तरह से इसका यूज़ किया जाता है। तो होप कि ये बात भी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, ट्राइग्लिसराइड क्या है, ट्राइग्लिसराइड क्या है, तो ये एक तरीके का फैट है, ठीक है, क्या है ये, एक तरीके का फैट है। तो याद रखिएगा हमारी बॉडी में जो फैट जो हम लोग कंज्यूम करते हैं, हम लोग खाते हैं, तो हमारी बॉडी में पाया जाने वाला जो फैट होता है वो ट्राइग्लिसराइड के फॉर्म में होता है। तो triglyceride are type of fat found in your blood, ठीक है। हमारे जो रक्त में मिला हुआ, रक्त में जो फैट जिस रूप में रहता है उनमें से एक रूप क्या है, ट्राइग्लिसराइड है, ठीक है। तो ट्राइग्लिसराइड है, ये कहाँ स्टोर होता है, तो याद रखिएगा ये जो है, ये जो स्टोर होता है हमारे शरीर, हमारी फैट सेल्स में, ठीक है। यानी कि हमारी जो वसा वाली, जो वसा को संग्रहित करने वाली जो कोशिकाएं होती हैं, फैट को जो प्रिजर्व करने वाली, रिजर्व करने वाली जो कोशिकाएं होती हैं, उनमें संग्रहित होता है फैट सेल्स में। तो अगर आप लोग, आप लोग जो हैं वो रोज, मतलब अब होता क्या है कि जो वसा होती है ना, वसा जो है तब काम आती है जब आपके शरीर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है। तो आपकी बॉडी में जब आपने खाना थोड़ी देर नहीं खाया तो ग्लूकोज की आपकी बॉडी में कमी होने लगी, तब क्या होती है, वसा जो है टूट कर हमें ऊर्जा प्रदान करती है। वैसे तो ग्लूकोज ऊर्जा प्रदान करता है, लेकिन जब वसा, जब ग्लूकोज कम हो जाता है हमारी बॉडी में, तो ऐसी कंडीशन में वसा टूट कर जो है ग्लूकोज आ, आ, मतलब हमें ऊर्जा प्रदान करती है, ठीक है। लेकिन अगर आप चौबीसों घंटे खा ही रहे हैं, भूख लगने से पहले ही आपने सब कुछ खा लिया, ठीक है, आपने खाया भी, थोड़ी देर बाद फिर खा लिया, फिर थोड़ी देर बाद खा लिया, तो ये जो ट्राइग्लिसराइड होता है ये जाकर आपकी बॉडी में स्टोर होने लगा, क्योंकि यूज़ ही नहीं हो पाता। भाई सीधी सी बात, अभी आपने खाया फिर उसके बाद पाँच घंटे मत खाइए, तो आपकी बॉडी में जो फैट पहुंचा है वो यूज़ हो जाएगा ऊर्जा देने में। लेकिन आप अगर लगातार, तो आपकी बॉडी में ये ट्राइग्लिसराइड या फैट जो है नहीं बढ़ेगा। लेकिन उसी जगह पे आप अभी खा रहे हैं, फिर एक घंटे बाद फिर खा रहे हैं, फिर एक घंटे बाद फिर खा रहे हैं, तो जो आपकी बॉडी में फैट पहुँच रहा है वो सही से यूज़, मतलब वो यूज़ ही नहीं हो पा रहा, वो स्टोर होता जा रहा है, क्योंकि आप, आपकी बॉडी में ग्लूकोज की कमी आप होने नहीं दे रहे हैं। लगातार आप ग्लूकोज ग्लूकोज ग्लूकोज, अभी कल खाया, कल खाया, परसों खाया, तरसों, ओ सॉरी, अभी खाया, फिर एक घंटे बाद खाया, दूसरे घंटे बाद खाया, तीन घंटे बाद खाया, चार घंटे बाद खाया, तो आप जब लगातार खा रहे हैं तो ग्लूकोज जब ग्लूकोज आप कमी होने ही नहीं दे रहे हैं, तो ज़्यादा जो सारा फैट आपकी बॉडी में पहुंच रहा है वो क्या होगा, स्टोर होने लगेगा, क्योंकि उसका यूज़ नहीं हो रहा है, और फिर उसी से मोटापा होता है, फिर उससे बहुत सारी डिसीजेज होती हैं। तो इसलिए हम लोगों को हमेशा हमेशा लगातार नहीं खाना चाहिए, ठीक है भाई। खा लिया फिर उसके थोड़ी देर रेस्ट कर लो, जिससे कि आपकी खाने के लिए रेस्ट कर लो, जिससे कि आपकी बॉडी में जो फैट पहुंचा है वो भी यूटिलाइज हो सके, ठीक है। तो ट्राइग्लिसराइड एक तरीके का फैट है, ठीक है, जो हमारी ब्लड में यानी हमारे रक्त में मौजूद होता है। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सी एंटीबायोटिक है। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है, एस्पिरिन, पैरासीटामॉल, सल्फ सल्फाडाइजीन, ठीक है, ये क्या होती है। तो इसमें पेनिसिलिन भी एंटीबायोटिक है और साथ ही साथ सल्फाडाइजीन भी है। एस्पिरिन जो है, पैरासीटामॉल जो है वो एंटीबायोटिक नहीं है। पैरासीटामॉल तो एंटीपायरेटिक एंटीबायोटिक दोनों हो जाती है। तो मैंने कुछ लिस्ट बनाई है, लिस्ट मतलब आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, जिसमें आप कम से कम पहचान लें कि कौन कौन सी एंटीबायोटिक होती हैं। तो नाम ही याद रखिएगा, कहाँ पे यूज़ होती हैं, ये अक्सर नहीं पूछी जाती है, ठीक है, पूछी जाती है, नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो निस्टाटिन, ठीक है, ये एंटीबायोटिक है निस्टाटिन, ठीक है, ये बस नाम याद रखिएगा, हो सकता है आपको पहचाने, जैसे इस क्वेश्चन में पहचानने के लिए पूछा गया तो ऐसे पहचानने के लिए आपसे एंटीबायोटिक पूछ ली जाए, तो निस्टाटिन, ठीक है। फिर उसके बाद ग्रीसो ग्रीसियोफुल्विन, ठीक है, ग्रीसो ग्रीसियोफुल्विन, ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है, ठीक है, एंटीबायोटिक है। फिर उसके बाद बात करते हैं प्रतिजैविक, हिंदी में क्या बोलते हैं इसे, प्रतिजैविक, पेनिसिलिन, क्योंकि पेनिसिलिन भी क्या है, एक प्रति एक प्रकार की प्रतिजैविक है, ठीक है। इसका यूज न्यूमोनिया, रूमेटिक फीवर और साथ ही साथ टॉन्सिलाइटिस, सोर थ्रोट यानी गले में खराश, टॉन्सिल गोनोरिया, तो बहुत सारी बहुत सारी डिजीजेस के लिए यूज़ किया जाता है। हेमसाई हेमिसिन, हेमिसिन भी एक तरीके की प्रतिजैविक है या एंटीबायोटिक है। फ्यूमागिलिन ये भी एक तरीके की प्रतिजैविक है। बैक बेसिट्रेसिन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। स्टेप्टोमाइसिन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। क्लोरा क्लोरम फेनिक फेनिकल क्लोरोमाइसिटीन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। टेट्रासाइक्लिन ऑरियोमाइसिन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। ऑक्सीटी ट्राईसाइक्लिन, ठीक है, ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन, ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, या टेरामाइसिन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। इरेथ्रोमाइसिन ये भी एक तरीके की एंटीबायोटिक है। इसके अलावा जेंटामाइसिन ये भी एक तरीके की, पॉलीमिक्सिन, ये सब एंटीबायोटिक है। तो एक बार आपने पढ़ लिया, मैंने आपको बता दिया, तो कम से कम अगर इसमें से कुछ पूछा जाएगा तो आप बता देंगे कि ये एंटीबायोटिक है, ये एंटीबायोटिक की तरह से काम करती है, ठीक है, प्रतिजैविक की तरह के। अब प्रतिजैविक सिर्फ बैक्टीरिया को ही नहीं मारते, फंगस यानी कवक को भी मार सकते हैं। आपकी बॉडी में अगर कवक से कोई बीमारी हो रही है तो उसको भी ये कंट्रोल करने में मददगार है। साथ ही साथ बैक्टीरिया से इससे जुड़ी बीमारियों को या अन्य जीवों से जुड़ी हुई बीमारियों को भी आ, से बचाने में भी ये मदद करते हैं या आ, उनका ट्रीटमेंट में हेल्प करते हैं। अब आप बात करते हैं हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान की किस शाखा में होती है। इस तरीके के क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैं पूरा का पूरा इसमें लिस्ट ही लेकर आया हूँ। वैसे तो इसका आंसर जो होगा वो जियोलॉजी, सेरोलॉजी, ओरोलॉजी और ऑस्टियोलॉजी, तो इसमें ऑस्टियोलॉजी होगी क्योंकि हड्डियों का मतलब हड्डियों से मतलब होता है आपका ऑस्टियो से। तो इसमें से पूरी लिस्ट मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे कि याद रखिएगा इंसेक्टोलॉजी, इंसेक्टोलॉजी जो है वो आपके कीड़ों का अध्ययन जो होता है, कीड़ों कीड़े मकोड़ों का अध्ययन होता है वो इंसेक्टोलॉजी में होता है। इक्थियोलॉजी जो है वो मछलियों का जो अध्ययन होता है वो इक्थियोलॉजी में होता है। इर, इरेनोलॉजी जो होता है वो जो है स्टडी ऑफ पीस होता है, यानी कि वो है, लेकिन इसको मत याद रखिएगा। कैलो, हाँ, कैलोलॉजी जो होता है वो ब्यूटी की स्टडी यानी खूबसूरती का अध्ययन जो होता है कैलोलॉजी में किया जाता है। काइनेमेटिक्स वगैरह मत याद रहिए, काइनेटिक्स वगैरह मत याद रहिए। कैरियोलॉजी, ठीक है, ये कैरियो, कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, तो इसकी स्टडी जो न्यूक्लियस केंद्रक की होती है वो कैरियोलॉजी में की जाती है, ठीक है। लैरिंग्स, जिसके आवाज़ हमारी निकलती है ना, लैरिंग्स, ठीक है, लैरिंग्स, तो ये लैरिंग्स की, की, की जो स्टडी की जाती है, अध्ययन किया जाता है, लैरिंगोलॉजी में किया जाता है, ठीक है।
इसके अलावा बटरफ्लाई और ये जो कीड़े होते हैं उनका अध्ययन जो है लेपिडोप्टेरोलॉजी में किया जाता है, लेकिन ये पूछा नहीं जाएगा, ये इसको ज़्यादा वो मत किए, कितना याद रखोगे, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेप्रोलॉजी, लेप्रोसी का अध्ययन, मैग्नेटाइट, मैग्नेटिक्स, इसमें इतना खास नहीं है। ये यहाँ पर नियोनेटोलॉजी, इसको याद रखिएगा, ठीक है। Study of new born babies, जो बच्चों, जो नए बच्चे होते हैं, जो नए बच्चों का जन्म होता है तो उनको जो है वो हॉस्पिटल में नियोनेटोलॉजी में उनका मतलब उनका आ, कह सकते हैं ट्रीटमेंट होता है या उनका इलाज होता है या उनके बारे में अध्ययन किया जाता है, तो उनका अध्ययन किसमें किया जाता है, नियोनेटोलॉजी में। तो ये इंपॉर्टेंट, ये सब मत करना, ज़बरदस्ती का याद करने का वक्त नहीं है, ठीक है। तो इसको रहने देना, बस इसको जो मैं बता रहा हूँ बस इसको याद करके जाना या देखकर। नियोनेटोलॉजी यानी कि न्यू बॉर्न जो बेबीज़ होते हैं उनका जो अध्ययन होता है या उनका जो इलाज होता है वो नियोनेटोलॉजी में होता है, ठीक है। ने, नेफोलॉजी, ठीक है, जो बादलों का अध्ययन होता है नेफोलॉजी में होता है। नेफ्रोलॉजी, नेफ्रोलॉजी जो होता है, ठीक है, नेफ्रोलॉजी जो किडनी से जुड़ी हुई बीमारियां यानी आपके वृक्क से, आपके गुर्दे से जुड़ी हुई बीमारियों का जो अध्ययन होता है और साथ ही साथ इसका जो इलाज किया जाता है नेफ्रोलॉजी में किया जाता है। ऑब्स्टे ऑब्स्टेट्रिक्स जो होता है, ऑब्स्टेट्रिक्स जो होता है उसमें क्या होता है कि बच्चों को जन्म से संबंधित अध्ययन किया जाता है या बच्चों का जन्म जो होता है उससे संबंधित जो भी चीज़ें होती हैं वो ऑब्स्टेट्रिक्स में होता है। ओडंटोलॉजी, दांतों का अध्ययन जो होता है ओडंटोलॉजी में किया जाता है। ऑन्कोलॉजी, कैंसर का अध्ययन जो होता है, कैंसर का जो अध्ययन होता है या कैंसर का जो ट्रीटमेंट होता है वो ऑन्कोलॉजी में किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा ऊलॉजी, जो अंडे का अध्ययन होता है वो ऊलॉजी में किया जाता है। ऑप्टिक्स जानते ही हैं कि लाइट, जो प्रकाश का जो अध्ययन होता है वो लाइट ऑप्टिक्स में किया जाता है। ऑर्निथोलॉजी ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बर्ड का यानी कि जो चिड़िया है उनका अध्ययन जो है ऑर्निथोलॉजी में किया जाता है। ऑस्टियोलॉजी जो है बोन्स का अध्ययन, यही पूछा गया था ना। ओटोलॉजी का, ओटोलॉजी जो होता है कान का जो अध्ययन होता है, कान से संबंधित बीमारियों का या इस तरीके का जो अध्ययन होता है वो ओटोलॉजी में किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा पीडोलॉजी, पीडोलॉजी जो होता है बच्चों का अध्ययन, बच्चे कैसे पढ़ते हैं, उनका बिहेवियर, उनका जो, ये सब पीडोलॉजी में किया जाता है। पैलिनोटोलॉजी, फॉसिल्स जो जीवाश्म होते हैं उनका जो अध्ययन किया जाता है पैलिनोटोलॉजी में किया जाता है। पैरासीटोलॉजी, पैरासीटो पैरासाइट्स का, यानी कि जो पैरासाइट्स होते हैं, ठीक है, जो दूसरों पर जिंदा रहते हैं और उनको नुकसान पहुंचाते हैं उन्हें पैरासाइट्स बोलते हैं, तो पैरासाइट्स का अध्ययन जो है पैरासीटोलॉजी में कहा जाता है। पैथोलॉजी, बीमारियों का जो अध्ययन होता है कि कौन सी बीमारियां किस आ, किससे हो रही हैं, इसका जो अध्ययन होता है पैथोलॉजी में किया जाता है। पैथोलॉजी, फार्माकोलॉजी, ठीक है, दवाओं का अध्ययन, दवाओं कैसे बनती हैं, कौन सी डिसीज़ में कौन सी दवा काम करती है, दवाएं कैसे शरीर में काम करती हैं, इन सब का अध्ययन फार्माकोलॉजी में किया जाता है। फिजियोलॉजी, जो हमारी बॉडी की जो प्रोसेस होती है, जो लाइफ, जो हमारी बॉडी में जैसे हार्ट कैसे काम कर रहा है, किडनी कैसे काम कर रही है, लीवर कैसे काम कर रहा है, सब एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं, तो उसका अध्ययन जो है फिजियोलॉजी में किया जाता है। साइकोलॉजी, साइकोलॉजी में जो है वो माइंड का यानी ब्रेन, ब्रेन हमारा जो दिमाग होता है, जैसे हम कैसा सोचते हैं, हमारा कैसा बिहेवियर होता है, कैसे हम हमारा जो है वो व्यवहार होता है, इन सब का अध्ययन जो है साइकोलॉजी में किया जाता है, ठीक है। तो पायरेटोलॉजी जो होता है उसका जो है अध्ययन जो है वो फीवर के अध्ययन में किया जाता है। तो ये सब कुछ है जिनके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो मैंने इसकी पूरी लिस्ट आप लोगों को दे दी है, ठीक है, लिस्ट दे दी। फिर इसके बाद आगे बात करते हैं हम लोग, कीट भक्षी जो पौधे होते हैं मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं। तो याद रखिएगा जो कीट भक्षी पौधे होते हैं, ठीक है, इंसेक्टिवोरस प्लांट जिन्हें बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट का नाम इनको दिया जाता है। तो ये जो इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं, ये इंसेक्टिवोरस प्लांट क्या होता है, उस जगह पर उगते हैं जहां पर नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। होता यह है कि जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा एक ऐसे घटपर्णी पौधा होता है, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा, तो ऐसे करके हो, एक पौधा होता है। तो ये सब जो पौधे होते हैं घटपर्णी होते हैं, पिचर प्लांट इसे बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं घटपर्णी पौधा। तो इसमें ऐसे ऐसे कैप लगा होता है, तो कोई भी अगर मतलब जैसे जीव है, कोई भी कीड़ा मकोड़ा जो है आके इस पर बैठता है तो इसमें चिपचिपा सा मटीरियल होता है, तो उसी से चिपक जाता है, ये नीचे चला जाता है कीड़ा, और फिर इसको ये डाइजेस्ट कर लेते हैं, डाइजेस्ट कर लेते हैं। तो याद रखिएगा ये जो कीड़े मकोड़ों को खाते हैं जो भी पौधे, उन्हें हम क्या बोलते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट बोलते हैं या कीट भक्षी पौधा बोलते हैं। तो ये जो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स, इंसेक्टिवोरस है, ये क्या करते हैं, कीट को, कीटों का भक्षण करते हैं, यानी कीड़ों को खाते हैं। अब ये जो कीड़े होते हैं इनकी बॉडी जो बनी होती है वो प्रोटीन से बनी होती है, ध्यान से समझ लीजिएगा, प्रोटीन से बनी होती है। और प्रोटीन किससे बना होता है, प्रोटीन कार्बन हाइड्रोजन से तो बना ही होता है, लेकिन एक कॉन्स्टिट्यूएंट इसके अंदर पाया जाता है, एक एलिमेंट पाया जाता है नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन। तो ये जो नाइट्रोजन को जब, तो इसका मतलब कि जब ये कीड़ों को खाते हैं, ये कीट भक्षी पौधे जो हैं जब कीड़ों को खाते हैं तो असल में वो उनकी प्रोटीन को कंज्यूम करते हैं। प्रोटीन किससे बनी होती है, नाइट्रोजन से बनी होती है, ठीक है, नाइट्रोजन से। तो इसका मतलब यह है कि वो कीट भक्षी पौधे जब कीड़ों को खाते हैं तो वो असल में नाइट्रोजन की अपनी कमी को पूरा करते हैं। जो उनके शरीर में नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है उसको पूरा करने का काम कीट भक्षी पौधे, नाइट्रोजन की कमी को कीट भक्षी पौधे जो हैं पूरा करने के लिए कीड़ों का सेवन करते हैं, कीड़ों को कंज्यूम करते हैं। तो हमेशा याद रखिएगा ऐसी जगह पर जहाँ पे नाइट्रोजन की कमी पाई जाएगी, नाइट्रोजन की कमी होगी, वहाँ पर कीट भक्षी पौधे यानी इंसेक्टिवोरस प्लांट्स उगेंगे और वहाँ पर वो इंसेक्टिवोरस प्लांट उगेंगे और वो क्या करेंगे कि अपनी नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए किसका उपयोग करेंगे, कीड़ों को पकड़कर खा जाएंगे, ठीक है। तो या ये बात समझ में आ गई होगी होप, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं बात करते हैं भारी पानी वह पानी होता है जिसका तापमान पर स्थिर रखा जाता है। तो इससे पहले भारी पानी समझ लो। नॉर्मल वाटर होता है एच टू ओ और भारी पानी होता है उसका फुल वो होता है डी टू ओ, ठीक है। तो ये जो आ, ये जो आपका पानी होता है, ठीक है, तो एक बार ये ये पहले तो फार्मूला याद रखिएगा, नॉर्मल पानी एच टू ओ हो गया और जो भारी पानी होता है यानी कि जो हैवी वाटर होता है वो डी टू ओ होता है। तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, वन एच वन, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, वन एच वन जिसे प्रोटियम कहते हैं, दूसरा समस्थानिक होता है वन एच टू जिसे ड्यूट्रियम कहते हैं, और तीसरा समस्थानिक होता है वन एच थ्री यानी जिसे ट्रिटियम बोलते हैं, ठीक है। तो जो नॉर्मल जल होता है, जो नॉर्मल पानी होता है, उसमें हाइड्रोजन जो जुड़, जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुड़ती है वो ये वाली होती है, ठीक है, वन एच वन वाली यानी प्रोटियम वाली, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन तीन प्रकार की पाई जाती है, यानी तीन आइसोटोप इसके समस्थानिक पाए जाते हैं, one H one, one H two, one H three. तो जो ये वाटर बनाता है यानी नॉर्मल वाटर जो हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये नॉर्मल वाटर जो होता है उसमें हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन जो ऑक्सीजन से जुड़ी हुई है वो ये वाली है, वन एच वन वाली है, ठीक है। और जो हैवी जल होता है, भारी जल होता है, उसमें जो हाइड्रोजन जुड़ती है वो ये वाली वन एच वन वाली ना जुड़कर ये वन एच टू यानी ड्यूट्रियम वाली जुड़ जाती है, ठीक है। इसे इसी वजह से इसे ड्यूट्रियम ऑक्साइड कहते हैं। क्या बोलते हैं? ड्यूट्रियम ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है, ड्यूट्रियम ऑक्साइड बोलते हैं। तो ये हाइड्रोजन जो होती है, हाइड्रोजन तीन आइसोटोप इसके पाए जाते हैं, तो हाइड्रोजन का ये वाला आइसोटोप जो है इसमें जुड़ता है और ये वाला आइसोटोप जो है इसमें जुड़ता है। तो ये जो है ये जो है वो नॉर्मल वाटर कहलाता है और ये भारी जल कहलाता है, क्योंकि ये आइसोटोप कंपैरेटिवली इससे भारी है ना, तो इसलिए ये भारी, इससे बना हुआ जो पानी होता है वो भारी जल या हैवी वाटर कहलाता है, ठीक है, हैवी वाटर कहलाता है। तो बिल्कुल बात मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट बात आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। तो वन एच टू इस, इसके अंदर वन एच वन वाला हाइड्रोजन यूज होता है और डी टू ओ यानी हैवी वाटर में वन एच टू वाला हाइड्रोजन जो है वो यूज़ होता है और हैवी वाटर भारी जल बनाता है। इसका उपयोग जो है वो जो आपके वो होते हैं, मैंने ये पहले से वन शॉट में भी बताया है कि जो हमारे न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं उनमें मॉडरेटर की तरह इसका यूज़ किया जाता है, मंदक की तरह इसका उपयोग किया जाता है, और साथ ही साथ कूलेंट की तरीके से, ठीक है, कूलेंट की तरह से यानी शीतलक की तरह से, यानी कि पूरे के पूरे न्यूक्लियर रिएक्टर में आ, को शीतल करने के लिए, कूल करने के लिए हम हैवी वाटर का उपयोग करते हैं। और तीसरी बात जो है वो है इसका यूज़ जो है वो मेडिसिन में किया जाता है, यानी कि दवा दवा में, चिकित्सा में भी किया जाता है। तो चिकित्सा में भी इसका उपयोग किया जाता है, कूलेंट की तरह से भी न्यूक्लियर रिएक्टर में, न्यूक्लियर रिएक्टर में यानी परमाणु जो संयंत्र होते हैं, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं, तो उन न्यूक्लियर रिएक्टर में, न्यूक्लियर रिएक्टर में इसका उपयोग जो है वो मॉडरेटर, मंदक की तरह से और कूलेंट की तरह से भी किया जाता है। अभी कैसे यूज़ किए जाते हैं ये वन शॉट वाला वीडियो आपने देखा होगा तो आपको बिल्कुल क्लियर होगा, अगर नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट वन शॉट वीडियो है। तो मॉडरेटर, मंदक और कूलेंट, ठीक है, कूलेंट की तरह से यूज़ किया जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर में डी और साथ ही साथ मेडिसिनल यूज़ भी इसका यूज़ होता है। भारत जो है वो इंडिया जो है वो नंबर वन है, ठीक है, पूरी दुनिया में नंबर एक है इस डीटीओ के प्रोडक्शन में, यानी कि सबसे ज़्यादा वो हैवी वाटर या भारी जल बनाता है, ठीक है। तो मुझे लगता है पूर्ण जानकारी आपको मिल गई, ठीक है, मज़ा आ रहा होगा, ठीक है, बहुत सारी जानकारियाँ अपडेट हो रही होंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, तो होप कि इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आप लोगों को, बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए, बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारी जानकारियां आपको नई मिली होंगी। होप कि ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत कारगर साबित हो, बहुत बढ़िया साबित हो, और ज़्यादा से ज़्यादा जो हम लोगों ने जो चीज़ें ऐड ऑन की हैं इससे भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएँ एग्जामिनेशन में, और आप जो है वो सफलता की सीढ़ियों पर अपना पहला कदम यानी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन निकाल लें। तो ऐसी मेरी, ऐसा मेरा, मेरी दुआएं हैं, ऐसी मेरी जो है वो शुभकामनाएं हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से एग्ज़ाम दें और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करें और आसानी से सफल हो पाएँ। ऐसी मेरी दुआ है, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। तो इन्हीं शुभकामनाओं और दुआओं के साथ मैं विदा लेता हूं। आगे के बहुत सारे वीडियोस में मैं मिलूंगा। कैसा लगा यह वीडियो आप आगे बताइएगा। Thank you so much and may God bless you all.